यस, लीज की फर्स्ट क्लास है। जैसे मैं एमडब्ल्यूएफ में सोच रहा हूँ थोड़ा थोड़ा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कराऊं और टीसीएस में जो डेप्रिसिएशन चल रहा था वही करेंगे। फटाफट से बता दीजिए वॉइस क्लियर है क्या आपको? जल्दी जल्दी एक बार बता दीजिए कमेंट में कि हाँ सर वॉइस क्लियर है तो हम आगे स्टार्ट करते हैं। छोटी छोटी क्लासेस लेके आधे घंटे 45 मिनट, ताकि हम छोटे छोटे पोर्शन को खत्म कर पाएं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर एक तरीके से लीज। क्लियर सर? चलिए सर, हमारा ये है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दैट इज 19, 19, और इस टॉपिक का नाम क्या है सर? इस टॉपिक का नाम है लीज। इस टॉपिक का नाम है लीज। और सबसे पहले लीज का मतलब समझेंगे कि लीज होता क्या है। जनरली <clears throat> जो ऐसे एसेट्स होते हैं, सबसे पहले जैसे मान लो आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया, आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया और आपको अपने बिजनेस में एक मशीनरी चाहिए, ठीक है, और इस मशीनरी का कीमत मान लेते हैं 2 करोड़ है, टू सी आर, और आप इस बिजनेस के हो ऑनर, आपके पास इतने फंड है नहीं, तो अब आपके पास ऑप्शन क्या बचता है? आपके पास पैसे तो है नहीं, तो आपको ये मशीन खरीदना है। आपके पास दो ऑप्शन बनता है। पहला ऑप्शन आप लोन ले लो, और सपोज दैट कि बैंकर ने लोन नहीं दिया, लोन जब लेने जाओगे बैंकर ने कहा भाई हम लोन तो नहीं देंगे। दूसरा एक ऑप्शन बचता है कि बहुत सारी कंपनी ऐसे करती है, जैसे कि मान लेते हैं एक पी क्यू आर लिमिटेड कंपनी है, एक है हमारा एक्स वाई जेड लिमिटेड, ठीक है। अब सबसे पहले मशीनरी की जरूरत किसको है ये बताओ मुझे, एक्स वाई जेड लिमिटेड को। और पी क्यू आर लिमिटेड के पास बहुत सारा पैसा है, ठीक है, बहुत सारा पैसा है, इसके पैसे की कमी नहीं है। तो खूब सारी ऐसी कंपनी होती है जो कि क्या काम करती है, वो बोलती है कि भाई जिसको जो भी जरूरत हो ना मेरे पास आ जाओ, मैं दे दूंगा, कोई भी चीज चाहिए मेरे पास आ जाओ, एसेट्स। तो मान लिया जाए अगर ये इसके पास आएगा और इसको मशीनरी 2 करोड़ का है, फिर ये क्या करेगा, ये कंपनी जो है ये एक मशीन खरीदेगा न्यू।
ये न्यू मशीन खरीद लेगा और जो इसने न्यू मशीन खरीदा है, एक न्यू मशीन खरीद लिया मान लेते हैं, और जो इसने ये न्यू मशीन खरीदा है वो मशीन उठा के ये दे देगा किसको, इसको। बदले में ये क्या कहेगा कि भैया मैं इस मशीनरी का एनुअल मंथली रेंट लूंगा या एनुअल रेंट लूंगा, मैं क्या लूंगा इसका रेंट। अब ये कंपनी रेंट इसको दे सकता है। मान लेते हैं इस एसेट्स का अगर मान लेते हैं लाइफ है सपोज दैट 10 साल, तो एक साल का रेंट कितना हुआ, 20 लाख रुपए। तो ये हर साल इसको 20 लाख रुपए का रेंट देगा। लेकिन अगर ये हर साल 20 लाख का ही रेंट लेगा तो ये तो पागल है पीक्यूआर लिमिटेड। तो अब ये क्या करेगा, रेंटल वैल्यू 20 लाख ना लेके थोड़ा सा रेंटल वैल्यू बढ़ा लेगा। जैसे मान लो ये कहेगा 21 लाख का देना। क्वेश्चन समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? तो अब ये बोलेगा चल यार 20 का तो उसको पड़ा, वो भी तो कमाएगा 21 लाख का। और इस एसेट्स का लाइफ कितना है हमारा, 10 ईयर, इसको 10 साल तक देगा और साथ के साथ ये एसेट्स भी 10 साल बाद इसे वापस करना पड़ेगा। तो फाइनली ये एसेट्स को जो इसने एसेट्स लिया है, इस एसेट्स को ये सोल्ड कर देगा लास्ट में एज अ स्क्रैप। तो इसका फायदा क्या हुआ, एक तो इसको जितने पैसे इसने लगाए उसको धीरे धीरे करके इसने वसूल लिए और उससे ज्यादा वसूले और साथ के साथ स्क्रैप भी। तो इस तरीके की बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो एसेट्स को खरीद के किसी को भी किराए पे दे देती है, उसको बोला जाता है लीज कर देना। तो इसने अपना एसेट्स किस पे दे दिया, किराए पे। तो मैं बोलूंगा इसने अपने मशीनरी को लीज पे दे दिया, और यहां बोलूंगा एक्स वाई जेड ने मशीनरी को किस पे खरीद लिया, लीज पर ले लिया। तो बताओ इसके अंदर क्या हेल्प हो गया, इसका एक्स वाई जेड का भी काम बन गया और P Q R limited, P Q R limited के पास तो एक्सेस फंड था, वो तो इन्वेस्टमेंट का अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा था, तो उसको बैंक से ज्यादा ही इंटरेस्ट वगैरह मिल गया होगा टोटल मिला के, तभी वो ऐसा काम करेगा। तो जो ये होगा ना, जो कि दे रहा है एसेट्स, इसको बोलेंगे लेसर, इसको बोलेंगे लेसर और इसको बोलेंगे लेसी, लेसी। तो एक लेसर है और एक लेसी है।
तो सिंपल सी बात है, जो अपना रेंट पे सामान देगा, जैसे इसने क्या करा, अपना सामान रेंट पे दिया, तो ये कौन है? लेसर। और ये कौन है? लेसी, ठीक है ना। तो लेसर और लेसी, तो हमारा लीज के टर्म्स में तो यहाँ दो व्यक्ति इन्वॉल्व रहने वाले हैं सर। कौन कौन है? एक जो एसेट्स को किराए पे चढ़ाएगा उसको क्या बोलेंगे अकाउंटिंग टर्म्स में? लेसर। और एक जो एसेट्स को किराए पे लेगा उसे क्या बोलेंगे? लेसी। तो हम दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से एक वैल्यू निकालेंगे कि भैया इसको एक्चुअल एसेट्स कितने का पड़ा और इसको एक्चुअल एसेट्स कितने का पड़ा, दोनों में किसका फायदा और किसका नुकसान, ये निकालना होगा हमें एक तरीके से। नुकसान तो नहीं, एक्चुअल क्या है। तो जो लीज टर्म्स है ना, ये दो पार्ट में बांट दिया गया है। अगर हम लीज की बात करें तो दो प्रकार के लीज होते हैं हमारे सर। सर दो तरीके का कौन कौन सा लीज होगा सर? एक होगा हमारा ऑपरेटिंग लीज, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है, what is the difference between the operating lease and financing lease. Difference हम बाद में देखेंगे, पहले हम ऑपरेटिंग और फाइनेंसिंग लीज को समझ लेते हैं। तो बोला जाता है एक दो लीज कौन सा, एक है ऑपरेटिंग और एक कौन सा है हमारा फाइनेंसिंग लीज। तो दो लीज हो गए हमारे, ऑपरेटिंग लीज और फाइनेंसिंग लीज। सर दोनों में फर्क क्या है, थोड़े थोड़े से व्यू दे देते हैं। इसके अंदर भी लीज को किराए पे लिया जाएगा, यानी किराए पे ये एसेट्स को लेगा, और इसमें भी सर ये एसेट्स को ही क्या लेगा, किराए पे। तो दोनों में फर्क क्या है? फर्क ये है, पहला पॉइंट, जो एसेट्स का लाइफ है ना, अगर यूज की बात करें तो ये यूज जो एसेट्स को करेगा ना, लेस देन मान के चलो 50% यूज करेगा। यानी जैसे एसेट्स का लाइफ 20 साल है, तो ये बोलेगा भाई मेरे को 3 साल के लिए चाहिए किराए पे, देगा तो बता। तो वो जो कंपनी है वो 3 साल के लिए दे देगा, बाकी फिर बाकी के किसी और को दे देगा, वो उसका काम ही किराए पे देना है। जैसे आपने सुना होगा एसी भी किराए पे मिल जाता है, कार भी किराए पे मिल जाता है, बड़े बड़े ट्रक भी लेने तो किराए पे मिल जाता है। तो किराए पे नहीं होता, लीज पे होता है। बहुत सारी कंपनी यही काम करती है, लीज पे लेके काम कर देती है, मतलब उनका। तो अगर 50% से उसके लाइफ को कम आप इस्तेमाल करोगे तो इस लीज को हम क्या नाम देंगे, ऑपरेटिंग। अगर आप मोर देन 50% या मैं मान लूं कि करीब 70-80% major part, substantial part, substantial word का मतलब होता है मेजर पार्ट। अगर मेजर पार्ट किसी ने यूज किया तो मैं बोलूंगा भैया जो तुम्हारी लीज है वो कौन सी लीज है, फाइनेंस। और जो कम 50% से लेस देन पार्ट यूज किया तो तुम्हारी कौन सी लीज है, ऑपरेटिंग। दूसरा कैसे पहचानोगे सर? ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में, यानी अपना ये इसको रेंट एज एन एक्सपेंस मानना पड़ेगा इसे, क्योंकि ये तो कुछ समय के लिए ले रहा है, ये रेंटल एज एन एक्सपेंस मानना पड़ेगा, ये डेप्रीशिएशन नहीं चार्ज कर सकता, ठीक है ना। लेकिन ये जो है उस एसेट्स को ही कहां दिखाएगा सर, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा पार्ट यूज कर लिया तो उस एसेट्स को कहां दिखा देगा, ये बैलेंस शीट में दिखा देगा, और उसके ऊपर ये डेप्रीशिएशन भी चार्ज करेगा। अगर मैंने बोला कि भाई मैंने क्या करा, एक एसेट्स यानी एक लैपटॉप लीज पे लिया और लीज पे लेने के बाद और उस एसेट्स को मैंने अपने बैलेंस शीट में भी दिखा रखा है, तो बताओ ये कौन सा लीज होगा? Financing lease. अगर मैंने बोला वो एसेट्स लिया और उस एसेट्स को मैं बैलेंस शीट में नहीं दिखा सकता, तो कौन सा लीज होगा वो? Operating lease. Financing lease के अंदर आप अपने हिसाब से एसेट्स को कस्टमाइज करके बनवा सकते हो। अब कस्टमाइज का मतलब क्या हो गया? आपने बोला भैया मेरे को एक मशीनरी तो चाहिए, साथ के साथ इसके अंदर ये पार्ट भी इंक्लूड करवाना है, यानी अपनी इच्छा अनुसार उसको क्या करवा सकते हो, बनवा सकते हो कि भैया मुझे जो मशीनरी चाहिए वो मशीनरी जो मार्केट में अवेलेबल है वो तो बड़ी छोटी मशीनरी है, मुझे इसके अंदर डबल मोटर वाली बनवा के दे दो। तो मैं एज अ कंपनी में बात करूंगा और बोलूंगा भैया डबल मोटर वाली एक मशीन बना, हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट है। तो अगर किसी एसेट्स में मैं मॉडिफिकेशन करवा रहा हूं अपने हिसाब से तो कौन सी लीज है वो? और अगर मैं मॉडिफिकेशन नहीं करने दे रहा, मैंने बोला भैया जो एसेट्स है यही लेना पड़ेगा, मॉडिफिकेशन वगैरह कुछ नहीं होगा, तो कौन सा लीज होगा? ऑपरेटिंग लीज। अब जब एसेट्स को पूरा यूज कर लेंगे, मान लेते हैं मेरे पहले वाले एग्जांपल के अंदर मैंने बोला था ना 20 साल की लाइफ है, तो जब हम एसेट्स को यूज कर लेंगे तो लेसर जो कि लीज पे दे रहा है, लेसी जो लीज पे ले रहा है, लेसर वो एसेट्स लेसी को ही क्या कहेगा, लेसर वो एसेट्स लेसी को बोलेगा भाई तू तू ही खरीद ले इसको, तेरे को सस्ते में दे दूंगा मैं मैं इस मशीनरी को स्क्रैप में बेचूंगा, मान लो मेरे को 5 लाख रुपए मिल रहा है, 1 लाख रुपए मिल रहा है लास्ट में, 2 करोड़ की मशीनरी का कितना मिल रहा है मेरे को, तेरे को 20,000 में दे रहे हैं, रख ले तू। यानी जो एसेट्स जिस पर्सन को दे रखा है, अगर उसने मेजर ऑफ पार्ट यूज कर लिया तो जो लेसर है जिसने किराए पे दिया है वो क्या चाहता है कि उस एसेट्स को उसी को दे दिया जाए। किसको दे दिया जाए? लेसी को दे दिया जाए। तो जो हमारा ये वाला लीज होगा कौन सा सर? हमारा लीज जो होगा ये ऑपरेट finance lease, इसमें हमारा एसेट्स वापस खरीदने का हमें अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। यानी और इसके अंदर ऑपरेटिंग लीज में ऐसा कोई भी चक्कर नहीं है कि आप उस एसेट्स को खरीदोगे, यानी जिस दिन मैं लीज पे दूँगा उसी दिन एक वैल्यू तय हो जाएगी हमारे बीच में कि भैया ये एसेट्स तेरे को मैं बीस हजार रुपए में दे दूँगा, ले लियो तू। तो इसे बोलते हैं गारंटीड वैल्यू। गारंटीड वैल्यू यानी इसने बोला ठीक है भाई मैं बीस दे दूँगा, अब उस दिन बीस साल के बाद ले या ना ले इसकी मर्जी है, लेकिन अभी फिलहाल उसने फिक्स कर दिया गारंटीड वैल्यू। ठीक है sir. Question eighty plus ninety, do I have solve book और have done anything else, books plus ten year, यहाँ तक समझ में आया? तो हमारे ऑपरेटिंग लीज हम अभी अच्छे से इसके डिफरेंस देखेंगे। सबसे पहले अभी हमने क्या देखा, फटाफट से देखो सर, हमने देखा कि लीज क्या होता है। लीज के अंदर होता है कि एक हम एसेट्स को किराए पे ले लेते हैं और जो किराए पे दे रहा होता है वो कौन होता है, लेसर होता है, और जो किराए पे ले रहा होता है वो कौन होता है, लेसी होता है। और जो लेसर होता है वो कोई एक पर्टिकुलर रेंट डिमांड करता है जो कि लेसी को हर साल या जो भी टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड हुआ हो उस किराए को देना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है। अब पूछा जाता है कैसे पहचानो कि ये finance lease है। इसके कुछ ट्रेंड है, एग्जाम में थ्योरी भी पूछ लिए जाते हैं कि आपके क्या लक्षण दिखे कि आप बोलो कि इसके कि ये कौन सा लीज है, फाइनेंसिंग लीज। जैसे मैंने बोला भैया एसेट्स को गेट बैक कर सकता है, वो ले सकता है, एसेट्स में मॉडिफिकेशन कर सकता है। तो आपके ये दस नंबर में सवाल आएगा कि क्या-क्या इसके ट्रेंड है, तो आप ऐसे तो लिख नहीं पाओगे, तो आपको पूरा ट्रेंड या इंडिकेटर कह लो वो बताना पड़ेगा। तो कुछ इसके इंडिकेटर है जो फिक्स लिखे हुए, यही आपको लिख के आने हैं। हर किताब में मैक्सिमम में आपको यही इंडिकेटर मिलने वाला है आपको। तो इंडिकेट ऑफ finance lease मतलब sir indicate of finance lease मतलब हम कैसे समझें कि ये finance lease है, यानी क्या लक्षण है कि finance lease, क्या सिम्टम्स दिखे रेंटल वैल्यू में। ऐसे तो रेंट पे मैंने बहुत चीजें ले ली, तो ऐसा क्या हो कि बोले भैया ये वाला finance lease है, ठीक है ना। तो पहला पॉइंट बोलता है क्या क्या सिचुएशन है, कहता है आपका situation which would be normally lead to lease being classify the finance lease, ये सिचुएशन है। The lease transfer ownership of assets lessee, यानी जो हमारा कहता है हम एसेट्स का ऑनरशिप लेसी को ट्रांसफर कर देंगे, कब, at the end of lessee terms. जैसे कि मैंने बोला भैया बीस साल बाद मैं ये एसेट्स तेरे को ही बेच दूँगा, पहला लक्षण तो ये हो गया।
दूसरा पॉइंट क्या कहता है, the lessee has option to purchase, और लेसी के पास सबसे पहले ऑप्शन आएगा purchase assets at price which expected to sufficiently lower than fair market value. मतलब जब हम बोलेंगे भाई ये एसेट्स तू ही रख ले, तो मार्केट वैल्यू पे नहीं देंगे। जैसे कि मैंने बोला था एक लाख, तो एक में नहीं देंगे, उसको कितने में दे रहे हैं? तो फेयर वैल्यू का मतलब होता है सर जितना रेट मार्केट में उससे हम लोअर पे देंगे। At the date option become exercisable that the inception of the lease is the reasonably certain that option will be exercised. और हम ऐसा नहीं बोलेंगे भाई अब खत्म हो गया तो आज ले ले, उसको समय भी दे देंगे, चल तीन चार महीने सोच ले, तू लेना है तो बता दियो, नहीं तो मैं किसी और को बेच दूं। अब लेसी या तो खुद ले लेगा या लेसी के बिहाफ पे लेसी बोलेगा भाई मैं नहीं लूंगा, मेरा एक भाई है उसे दे दे तू, मैं मेरा ही है तो डायरेक्ट उसी को दे दे, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। तो पहला पॉइंट क्या है, ऑनरशिप मिल जाएगा। दूसरा पॉइंट, आपको जो मिलेगा वो एसेट्स वो मार्केट वैल्यू से कम पे मिलेगा। जैसे एग्जांपल में देखो, Mister A has taken a car on lease five year X from X Y Z, तो एक्स वाई जेड से उसने एक कार लिया पांच साल के लिए। Lease term has a option purchase this car twenty thousand, उसको बीस हजार में, where the assume the car market value at the end of the five year कितने का बचता है उसका दो लाख, लेकिन हमने उसको कितने में ऑप्शन दे दिया बीस हजार। Considering that the option buy at the bargaining price it's the reasonably certain that the Mister A would exercise option. अब मिस्टर ए को ऐसे नहीं बोला कि भाई मैंने तेरे को बीस का बोला था तूने क्यों नहीं ले, तेरे ऊपर ऑप्शन है कि तू लेना चाहता है ले, नहीं लेना चाहता तो मत ले। यहां तक समझ में आ रही है बात आपको? ठीक है, आगे देखते हैं सर क्या कहता है। दो पॉइंट हो गए। पहला पॉइंट क्या था कि हम ऑनरशिप बाद में दे देंगे। दूसरा पॉइंट, जब वो ऑनरशिप देंगे तो हम तुमसे पैसे जरूर लेंगे, जिसको हम क्या नाम देते थे, गारंटी रेजिडुअल वैल्यू यानी गारंटीड वैल्यू, और वो जो होगा वो मार्केट प्राइस से कम पर होगा। ठीक है ना। कहता है the lease term for the major part of economic life assets even title is not transfer. हमारे एसेट्स का ज्यादा से ज्यादा लाइफ आप ही इस्तेमाल करोगे लेसी। जैसे मेरे एसेट्स का लाइफ बीस साल है, बीस में से आपने अठारह साल के लिए किराए पे ले लिया, तो अगर आपने ऐसा करा है यानी फिफ्टी परसेंट अबव वाली जो बात बोली थी कि ज्यादा से ज्यादा उसके लाइफ का पार्ट आपने इस्तेमाल कर लिया, तो मैं बोलूंगा ये कौन सा लीज है, finance lease. तो क्या कहता है, the lease term is the major part of economic life, the assets even title is not transfer. मैंने आपको ये बेचा नहीं है लेकिन फिर भी आपने इसका मेजर पार्ट यूज कर लिया। एग्जाम्पल देखो, X Y Z taken a property on lease, कितने साल पे? बत्तीस साल का। किससे लिया सर? ए बी सी मिस, ए ए बी सी से। एक्सपेक्टेड इकोनॉमिक लाइफ चालीस साल, इसकी लाइफ कितनी थी? चालीस। और आपने इसको किराए पे कितने साल के लिए ले, ले लिया? बत्तीस साल। Since X Y Z going to use assets over the major part, अब यहाँ पे ज्यादा पार्ट यूज कर रहा है जो कि कितना है? अस्सी परसेंट। एक तरीके से मान लो चालीस का बत्तीस तो अस्सी परसेंट यूज ही कर लिया उसने life. It will be meet condition to become treated as a finance lease. अगर ऐसा कोई सिम्टम्स दिखता है तो finance lease. मान लो चालीस साल में उसने दो साल इस्तेमाल किया तो क्या ये finance lease होगा? नहीं होगा ये finance lease. समझ में आई बात? पहला पॉइंट क्या था? एसेट्स आपको वापस मिल जाएगा लास्ट में, सस्ते में मिलेगा। तीसरा पॉइंट क्या है? उसका मेजर पार्ट आप इस्तेमाल करोगे। चौथा पॉइंट क्या कहता है, कैसे पता चलेगा? At the inception of the lease, lease का value, present value minimum lease payment amount to be at least substantially all fair value lease assets. अब इसका कहने का मतलब होता है, अब देखो यहाँ पे एक वर्ड आया है, इस पॉइंट को हम प्रैक्टिकल जब क्वेश्चन करेंगे तो समझेंगे। यहाँ पे एक वर्ड आ गया प्रेजेंट वैल्यू। तो सर प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है, जब हम प्रैक्टिकल करेंगे ना इसका तब समझेंगे ये प्रेजेंट वैल्यू है क्या। ठीक है ना, क्वेश्चन करेंगे और उसको हम डिटेल में भी समझेंगे। कहता है मिनिमम लीज पेमेंट, एक वर्ड ये भी समझना है सर ये क्या है, what is this minimum lease payment क्या होता है। तो एक तो हमें प्रेजेंट वैल्यू समझना है और एक मिनिमम लीज पेमेंट समझना है। कहता है कि एटलीस्ट सब्सटेंशियल मतलब होता है मेजर पार्ट, तो लीज एसेट्स एंड बस यहाँ तक है। तो इस वाले पॉइंट को मैं पढ़ूँगा जिसके अंदर दो पॉइंट पहले समझना बहुत जरूरी है, प्रेजेंट वैल्यू और minimum lease payment. Present value क्या होता है, मैं ऐसे ही छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, बाकी प्रैक्टिकल करूँगा फिर समझ में आएगा। जैसे मान लो अगर आज मेरे पास सौ रुपए है तो क्या इस सौ रुपए कल मुझे बोले कोई कि मैं आपको एक साल बाद सौ रुपए लौटा दूँगा, तो क्या उस सौ रुपए की वैल्यू सौ रुपए रहेगी या घट जाएगी? घट जाएगी। तो अगर मुझे आज किराया मैं दे रहा हूँ सौ रुपए तो ठीक है सौ रुपए, एक साल बाद सौ रुपए दे रहा हूँ तो सौ नहीं मिल रहा, मान लेते हैं आपको नब्बे के बराबर का उसका बेनिफिट मिल रहा है, दो साल बाद देंगे तो अस्सी का बेनिफिट मिल रहा है। तो जो रेंटल मिलेगा मुझे, आप ऐसे तो देख रहे हो कि दो लाख रुपए आपको मिल जाएँगे दस साल तक दो करोड़, तो भैया दो करोड़ नहीं होगा वो, उसका प्रेजेंट वैल्यू कुछ और निकलेगा। तो प्रेजेंट वैल्यू निकालने का तरीका होता है, इसके कुछ हमें कैलकुलेशन करना होता है, वो सीखेंगे। मिनिमम लीज पेमेंट क्या होता है कि कम से कम तो हमें इतना पैसा उससे रिकवर हो जाएगा। जैसे एक रेंट और एक उसने लास्ट में बोला था कि भैया मैं इतने का खरीद लूँगा। जैसे दो दो लाख रुपए रेंट था, अगर इक्कीस मैं बोलूं, जैसे मान लो एक व्यक्ति बोलता है कि भैया मैं ऐसा करूँगा तो मैं दो लाख रुपए का रेंट दे दूँगा दस साल तक, तो कितने हो गए सर? बीस लाख। एक तो रेंटल हो गई, इसमें ऐड कर दो। उसने बोला ठीक है ये एसेट्स मैं आपको बेच दूँगा पचास हजार में, तो कितने का बिक गया टोटल?
बीस लाख पचास। तो minimum rent, minimum lease payment कितना हो गया? जितना पैसा जिसने किराए पे दिया है उसको पैसा मिल जाए टोटल, उसे क्या बोलेंगे? मिनिमम लीज पेमेंट बोलेंगे। अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे हम अगली क्लास के अंदर देखेंगे, अभी स्लाइड नहीं लगाया मैंने, पहले हम थ्योरेटिकल देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट क्या था सर लीज के अंदर, किसको बोलेंगे लीज? आपका एसेट्स का ऑनरशिप आपको दे दिया जाएगा। पहला पॉइंट है the transfer of ownership lessee को दे दिया जाएगा। दूसरा, जो आपको ऑनरशिप मिलेगा सस्ते रेट में मिल जाएगा, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट क्या देखा, आप उसका मेजर पार्ट इस्तेमाल कर लोगे। चौथे पॉइंट को मैंने बोला अभी रुक जाओ, प्रेजेंट वैल्यू और मिनिमम लीज पेमेंट से समझ में आ जाएगा। पांचवा पॉइंट क्या कहता है सर? सर पांचवा पॉइंट कहता है the leased assets of specialised nature, एक स्पेशलाइज्ड नेचर होता है such that only lessee can use without major modification being made, can use it without major modification being used made। यानी कहने का मतलब है लेसी इसके अंदर कुछ थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन तो करा सकता है, काफी मेजर नहीं करेगा मॉडिफिकेशन। मैंने दिया एसेट्स, ठीक है, मैंने दे दिया, सपोज करो एक मैंने कार दे दिया, ट्रक दे दिया, तो वो ट्रक के जैसे कई बार मकान मालिक क्या बोलता है, भैया जैसा मकान दिया है वैसा ही मेरे को चाहिए वापसी। अब बताओ मकान मालिक ने आपको दिया और आपने बीच में दो तीन दीवार वार लगवा लिया, तो वो तो बोलेगा भाई कि ये क्या कर दिया यार तुमने मेरे मकान का। जबकि आप बड़ी बड़ी कंपनी को देखोगे जो उसको किराए पे मिलता है तो पूरे कैबिन वेबिन तो बनाते ही हैं। मान लो स्टेट बैंक में जाओगे तो सारे स्टेट बैंक क्या है, किराए पे है, तो वो तो अपना ऑफिस कैबिन वगैरह क्या करते हैं, खुद बनाते हैं ना। तो ऐसे ही वो ज्यादा मेजर पार्ट नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कर सकते बिल्कुल फिक्स करा ले। तो आपको जो एसेट्स देगा, आपको जितनी जरूरत है परमिशन लेके उतना उस एसेट्स में आप क्या कर लीजिए मॉडिफिकेशन अपनी जरूरत के हिसाब से, और मेजर मत करिएगा कि पता चले पूरा एसेट्स ही बदल दिया आपने उसको। तो इस लाइन का कहने का मतलब है क्या, the leased assets is specialised nature, मतलब मुझे जरूरत के हिसाब से मिला है, such that only the lessee, तो लेसी कैन यूज, जिसको कौन यूज करेगा, सिर्फ और सिर्फ लेसी ही यूज करेगा, क्योंकि मैंने अपने डिमांड पे मांगा है। It is the without major modification being made, और उसको बिना मेजर मॉडिफिकेशन किए हुए उसको इस्तेमाल भी करना है, उसको दिया जाएगा। यानी उसके अंदर ज्यादा मॉडिफिकेशन नहीं कर सकता, लेकिन हाँ मॉडिफिकेशन कर सकता है। लेकिन ऑपरेटिंग लीज में ये नहीं है। जैसे कि for example P Q R hospital order ten ambulance, उसने क्या करा भैया दस एम्बुलेंस चाहिए। अब दस एम्बुलेंस के अंदर specially design as per the requirement of P Q R. अब एम्बुलेंस के अंदर तो भैया अलग है, उसने बोला भैया एक ऑक्सीजन का भी सिलेंडर होना चाहिए, स्ट्रेचर भी होना चाहिए, ये सारी मॉडिफिकेशन होनी चाहिए। आगे कहता है These ambulance are taken on lease and it cannot be used by anyone else without major modification. भैया अब हॉस्पिटल ने लिया है, उसने ऐसे ऐसे काम कर लिया तो कोई दूसरा इसको यूज नहीं कर सकता। मेजरली कौन करेगा, यही यूज करेगा। This would be meet condition of the finance lease, इसने finance lease कर दिया, यानी आपके एसेट्स को दूसरा कोई इस्तेमाल नहीं करेगा, उसमें करने के लिए मेजर मॉडिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी दूसरे किसी को, और आप भी इतना मॉडिफिकेशन नहीं करवा सकते। ठीक है, तो ये कौन सा लीज हो गया, ई पार्ट। आगे देखते हैं सर, कुछ एडिशनल भी इंडिकेटर है, situation which individually combination could be led lease being a finance lease. कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट बनते हैं जिससे पता चलेगा, जैसे if the lessee can cancel the lease, अगर मान लो मैंने बोला भैया मेरे को एक ना मशीनरी चाहिए, मेरे को एंबुलेंस चाहिए मान लो, और उसने बोला ठीक है भाई खरीद लिया, और खरीद के उसको दे दिया। अब खरीद के आने के बाद मैं बोलूं यार अब नहीं चाहिए एंबुलेंस, उस टाइम पे चाहिए था, तो ऐसे तो भाई सामने वाले ने तो मेरे लिए वो एंबुलेंस खरीदा था और मैं मना कर रहा हूं तो उसका तो नुकसान हो जाएगा, तो उसके नुकसान की भरपाई मुझे करना पड़ेगा। तो क्या कहता है लाइन देखो, if the lease can cancel, uh, can cancel the lessee and the lessor losses, जो लेसर का लॉसेस है associated with the cancellation borne by, यानी उसका जो सामने वाले का नुकसान हो गया बेचारे का पाँच, पचास हजार, एक लाख, दो लाख का, वो मुझे देना पड़ेगा। अगर ऐसा हो रहा है तो समझ लेना ये कौन सा लीज है, finance lease है। If any gain और loss from fluctuation of residual value accrue to the lessee, अब जब हम उसे बेचेंगे एसेट्स को, तो जब एसेट्स फाइनली बेचेंगे तो बेचने में हमारा नुकसान भी हो सकता है और फायदा, क्योंकि फेयर मार्केट वैल्यू एक लाख है, मैं उसे दे रहा हूं बीस हजार में, तो उससे कोई नुकसान फायदा हो सकता है। For example lessor agree allow rent rebate आपका equivalent amount of disposal value lessee at the assets of the end. कहने का मतलब है कोई भी फायदा या कोई भी नुकसान होता है from the fluctuation of residual value, मतलब लास्ट वाली वैल्यू को चेंज होने में, एक्रू टू द लेसी, और ये इसके लिए कौन बेनिफिट इसका लेगा, लेसी को होगा, ठीक है ना, क्योंकि एसेट्स किसने खरीद लिया, लेसी ने, तो उसको करेगा ये। फॉर एग्जाम्पल लेसर ने एग्री किया था कि भैया रेंट में हम तुम्हें रिबेट देंगे, तो किसका फायदा हो रहा है रेंट में रिबेट देने के बाद, लेसी का। Equivalent most of disposal value of assets. यहाँ पे होता क्या है, इसको भी हम प्रैक्टिकल में करेंगे तो देखेंगे। कई बार होता है कि दोनों लीज टर्म्स को, अब देखो ये सर बना क्यों, ये तो सिंपल सी बात है, रेंटल वैल्यू लेके खत्म करते हैं। लोग वहां क्या करते थे, मैंने उसको दे दिया एसेट्स, अब सामने वाला पार्टी डेप्रिसिएशन दिखा रहा है, उसका प्रॉफिट कम हो रहा है, रेंट वैल्यू दिखा रहा है, उसका प्रॉफिट कम हो रहा है। अब जब उसका प्रॉफिट कम हुआ तो वो इनकम टैक्स तो बचा ही रहा है तीस परसेंट सीधा। और मैं क्या कर रहा हूं, मैंने लीज पे दे रखा है, तो एक ब्लैक मनी जो है एक तरीके से व्हाइट होके मुझे फेयर तरीके से मिले जा रहा है, समझ रहे हो। तो सामने वाले पार्टी ने क्या करा, सस्ते में एसेट्स भी बेच दिया, तो इसका भी लॉस हो गया, ये भी दिखाना है। तो इसमें कहा गया जो भी लॉस प्रॉफिट होगा वो एक साल में नहीं दिखाने देंगे, उसको एक प्रोपोर्शनेटली बेसिस पे दिखाते हैं, जो हम आगे देखेंगे। C part, if the lease can continue the lessee for secondary period rent which is substantially lower than market rent. अब मान लेते हैं एसेट्स का वैल्यू 20 साल था या 10 साल था, अब लगता है कि यार एसेट्स तो अब भी 5 साल चल जाएगा। उसने बोला भाई साहब ये तो एसेट्स तो अभी चलेगा। उसने बोला ठीक है भाई फिर से ले ले तू रेंट पे। मैंने एक उसे एसेट्स दिया रेंट पे, ठीक है, और ये एसेट्स मैंने 10 साल के लिए दिया, किसको दिया सर, एक्स वाई जेड को या पी, पी क्यू आर को दे दिया। अब एक्स वाई जेड ने ये दिया था, तो अब मुझे 10 साल बाद तो ये एसेट्स को वापस करना होगा ना एक्स वाई जेड को। लेकिन मैंने बोला भाई साहब ये ना एसेट्स तो बढ़िया कंडीशन में, अभी 2-3 साल तो मैं यूज कर लूंगा। एक्स वाई जेड बोलता है कर ले भाई यूज। अब एक्स वाई जेड जो है ना, इससे रेंट जितना पहले ले रहा था उतना नहीं लेगा, कम लेगा। तो वही कहता है if the lessee can continue the lease for secondary period, अब सेकेंडरी पीरियड में हो गया ना 10 साल खत्म होने के बाद, at the rent which is substantially lower, substantially मतलब majorly lower than the market rent से उसे कम पे, पहली बार में तो भैया मार्केट रेंट ही लगेगा, दूसरी बार में आपको लोअर। तो अगर ऐसे कोई सिचुएशन दिखता है तो उसे क्या बोलेंगे हम, finance lease. तो फिर से देखिए finance lease में क्या पॉइंट देख लिया, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बार बार बता रहा हूं। एसेट्स आपको लास्ट में ऑनरशिप ट्रांसफर कर दिया जाएगा, और जो ऑनरशिप दिया जाएगा वो किस पे दिया जाएगा, सस्ते पे, lower than fair market value. इसके बाद एसेट्स का मेजर पार्ट आपने ही इस्तेमाल करना है, तभी माना जाएगा कौन सा लीज है, ये finance lease है। ये वाला पॉइंट मैं बाद में करवाऊंगा। इसके बाद ई पार्ट, मेजर पार्ट आपके अकॉर्डिंगली मॉडिफिकेशन होके आ जाता है, आप नहीं कर सकते, आपको ही ये एसेट्स यूज करना पड़ेगा, दूसरे के लिए बना ही नहीं है। इसके बाद आगे आ जाते हैं सर, आगे कहता है कि जो लेसी अगर कैंसिल करता है इसको, तो जो भी नुकसान है उसकी भरपाई कौन करेगा, उसकी भरपाई लेसी को करना पड़ेगा। ये वाला पॉइंट अभी मैंने मना कर दिया। सी पॉइंट है कि आप सेकेंडरी पीरियड के लिए जब लोगे तो आपके लिए क्या माना जाएगा, ये सस्ता। तो क्या क्या इंडिकेटर है, पॉइंट नंबर वन ऑनरशिप मिल जाएगा, पॉइंट नंबर टू सस्ते में मिलेगा, पॉइंट नंबर थ्री मेजर पार्ट आप उसका इस्तेमाल कर लोगे, पॉइंट नंबर चार मॉडिफिकेशन करवा लोगे। पॉइंट नंबर चार क्या है आपका, मॉडिफिकेशन। डी वाला ये वाला पार्ट छोड़ दिया, मैं इस पे आ गया क्योंकि ये बाद में बताएंगे, ठीक है। मॉडिफिकेशन, इसके बाद पॉइंट नंबर अगर पांच बोले कैंसिल करोगे तो भरपाई आपको करना पड़ेगा। पॉइंट नंबर छह अगर बताएं तो आप सेकेंडरी टाइम पे जब लोगे तो लोअर लोगे, ये वाला पॉइंट बाद में करेंगे। तो टोटल छह पॉइंट जो है हमें समझ में आ गया। फिर से पॉइंट नंबर वन कौन सा है, आपको ऑनरशिप दे दिया जाएगा। पॉइंट नंबर टू सस्ते रेट पे दिया जाएगा फेयर मार्केट वैल्यू से। पॉइंट नंबर थ्री मेजर पार्ट इस्तेमाल करोगे। पॉइंट नंबर फोर मॉडिफिकेशन करवा सकते हो आप एसेट्स के ऊपर। पॉइंट नंबर पांच कैंसिल करा तो भाई लेसी तुम जिम्मेदार होगे। पॉइंट नंबर सिक्स आप सेकेंडरी पीरियड के लिए जब लोगे उसको तो आपको मार्केट रेट से सस्ते पे मिलेगा ये लीज। क्लियर है ये सारा पॉइंट? ठीक है, तो आपके बुक में भी मेंशन होगा, मैंने देखा नहीं है बुक में क्या है क्योंकि मैं नोट्स लगा नहीं पाया अभी तक। सेम पॉइंट डाल दिया ना, तो हाँ मैंने कहा कि ज्यादा से ज्यादा आ, मतलब कि सब बुक में आपको यही मिलने वाला है और ये एग्जाम में पूछा जाता है आपका। फाइनल डेट शीट आप सभी की आ चुकी है, आप लोगों ने देख लिया होगा। मेरे ख्याल एफए का पेपर कब गया है आपका ऑनर्स का, देखा आपने? जनवरी में है ना शायद, जनवरी में। और प्रोग्राम का आपका तो मेरे ख्याल जो पेपर है वो वीकली है, हर हफ्ते में एक पेपर, संडे संडे है शायद। और आपका प्रोग्राम वालों का पेपर रेगुलर कॉलेज वालों के साथ होगा, तो इनका पेपर जल्दी खत्म हो जाएगा। इनका मेरे ख्याल एफए का कब है मैंने अभी देखा तो था लेकिन एक्चुअल याद नहीं है। सर ये भी नहीं कृष्ण, ये डेप्रीशिएशन का पार्ट नहीं है, ये अलग चैप्टर जो मैं एमडब्ल्यूएफ में चलाऊंगा छह से सात ना, वो छोटे छोटे अलग अलग चैप्टर चलाऊंगा और टीटीएस में डेप्रीशिएशन चलने देंगे हम अभी, ठीक है ना। मेरा कंसर्न ये है कि ज्यादा से ज्यादा हम नवंबर पहले ही हम कंप्लीट करें मेजर पार्ट। तो आज सिर्फ हमने थ्योरी देखा, अगली क्लास में लीज का क्या देखेंगे प्रैक्टिकल। तो आपने क्या करना है, लीज वाले इस थ्योरी को पढ़ के और लिख के भी देख लेना आप, आपके किताब में as it is same word given होगा ये, ठीक है। क्लियर है? वॉइस इज क्लियर, ओके। चलिए तो सर जो बच्चे न्यू हैं उनको भी समझ में आने वाला है ये टॉपिक। ये टॉपिक ना कहीं से कहीं तक किसी भी चैप्टर से लेना देना नहीं है और एक क्लास इस टॉपिक का हमने हम कर चुके हैं जिसको मैं एक बार फटाफट क्विकली रिवाइज करके मैं करवा देता हूं आपको। हमने क्या देखा था, A S nineteen. A S nineteen किसके ऊपर डिपेंड था, लीज के ऊपर। लीज क्या होता है सर, जब कभी भी हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हमें कुछ एसेट्स की जरूरत पड़ती है, तो उस एसेट्स को हम जब किराए पे ले लेते हैं तो जो वो रेंट दिया जाता है उसे लीज बोला जाता है। और वो एसेट्स एक तरीके से मैं बहुत लंबे समय के लिए ले लेता हूं और उसे लीज रेंट बोला जाता है। तो मैंने एक एग्जांपल में बताया था कि बिजनेस स्टार्ट किया, एक्स वाई जेड लिमिटेड है, पी क्यू आर लिमिटेड, इसने नई मशीनरी खरीद के और इसको दे दिया, तो इसका मतलब इसने जो दिया वो एसेट्स लिया है वो किस पे लिया हुआ है, लीज पे।
इसके बाद लीज के अंदर दो तरीके के लीज देखे थे हमने, एक ऑपरेटिंग लीज और एक फाइनेंसिंग lease. फाइनेंसिंग लीज का क्या मतलब होता है कि एसेट्स का मेजर पार्ट, मेजर हिस्सा आप इस्तेमाल कर लेते हो। अगर 10 साल एसेट्स की लाइफ है तो आपने 8 साल यूज कर लिया। दूसरा, एसेट्स को बैलेंस शीट में हम दिखाएंगे, यानी जिसने किराए पे एसेट्स लिया है वो बैलेंस शीट में दिखाएगा। इसका डेप्रीशिएशन भी कौन क्लेम करेगा? डेप्रीशिएशन भी क्लेम कौन करेगा? आपका लेसी करेगा। तो यहाँ पे दो वर्ड आ जाते हैं, लेसर और लेसी। जो किराए पे सामान ले रहा है वो लेसी है और जो किराए पे सामान दे रहा है वो कौन है? लेसर है। ऑपरेटिंग लीज का क्या है? रेंट एक्सपेंस मानेगा, बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करेगा। सर अब सबसे मेजर पॉइंट है, अभी हम सिर्फ finance lease की बात करने वाले हैं, लास्ट में हम ऑपरेटिंग लीज की बात करेंगे। ऐसे क्या-क्या इंडिकेटर है जिससे हमें पता चल जाए कि ये आपने जो लीज लिया है, यानी जो सामान किराए पे लिया है, जैसे मान लेते हैं ये मोबाइल फोन, ऐसे क्या रीजंस हैं कि ये मोबाइल फोन जब मैं लूं तो पता लग जाए कि सर ये तो finance lease है। तो पहला रीजन इसका ये था कि आपको प्रॉमिस होगा जो सामान हम लीज पे लेंगे वापस खरीदने का मौका भी मुझे मिलेगा। कहता है lease transfer ownership lease end of the term. दूसरा, हम इसका मेजर पार्ट इस्तेमाल कर लेंगे लाइफ का। तो optimum purchase expense fair, sorry, the lease option purchase price expected lower than. दूसरा ये भी था कि जो खरीदेंगे वो फेयर मार्केट से हमें क्या मिलेगा, सस्ते में मिल जाएगा। मेजर पार्ट हम इस्तेमाल कर लेंगे। चौथे पॉइंट को मैंने बोला था हम अभी करेंगे, आज कवर करेंगे। पांचवा, लीज के अंदर हम अपने अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशन करवा सकते हैं। अगर लीज टर्म को कैंसिल किया तो लेसी को सारा का सारा पेमेंट देना होगा। और अगर कोई भी गेन, इसको भी हम बाद में करेंगे, लीज सेकेंडरी भी कंटिन्यू हो सकता है लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू से कम रहेगा, और क्वेश्चन भी करेंगे। यानी सर बेसिकली लीज में देखा जाए तो एक व्यक्ति जो है किराए पर सामान लेगा और एक व्यक्ति कौन होगा जो किराए पे सामान देगा। दो व्यक्ति हो गए ना। जैसे मान लेते हैं कि ये व्यक्ति है, ठीक है, और एक इधर व्यक्ति कर देते हैं।
अब इसके पास एक एसेट्स है और ये एसेट्स इसको जरूरत है और ये खरीदना नहीं चाहता, ये रेंट देना चाहता है। ये चाहता है कि हम क्या पेड कर दे सर, रेंट पेड कर दे, ठीक है। तो जो ये वाला एसेट्स है ये इसको किराए पे दे देगा और ये क्या करेगा, इसको हर महीने एक रेंटल अमाउंट पेमेंट करता रहेगा। ये कहानी चलेगी। तो जिसने किराए पे लेगा, यानी इसने किराए पे लिया है, तो इसको अकाउंटिंग वर्ड में बोला जाएगा सर ये कौन है, लेसी। और जिसने सामान दिया है किराए पे, इसको अकाउंटिंग वर्ड में इसका नाम होगा लेसर। एग्जाम में हमारे लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अकाउंटिंग पूछा जा सकता है और लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अकाउंटिंग पूछा जा सकता है कि अगर लेसी हुआ तो वो कैसे अकाउंटिंग करेगा, अगर लेसर हुआ तो वो कैसे अकाउंटिंग करेगा। दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। इसके लिए रेंटल इनकम क्या होगा, इनकम, और इसके लिए रेंटल इनकम क्या होगा, एक्सपेंस। अगर मैं जर्नल एंट्री की बात करूं बेसिक, अभी आएंगे हम जर्नल पे, ये क्या करेगा, एसेट खरीद लिया, एसेट आ गया, किससे आ गया, लेसर से। अब ये रेंट पेड करेगा हर बार, किसको रेंट देगा, लीज रेंट टू लेसर। अब पेमेंट कर देगा लेसर टू बैंक। उसके बाद इस रेंट को कहां दिखा देगा, प्रॉफिट एंड लॉस में, profit and loss to lease rent. बिल्कुल बेसिक सा जर्नल एंट्री है। दूसरी तरफ ये उल्टी एंट्री करेगा इसकी, इसने एसेट्स दे दिया किसको, लेसी को। इसके पास रेंट इनकम होगा तो रेंट क्रेडिट हो जाएगा, इसको डेटर बना देगा। इसके बैंक में यहां पैसे निकला है, इसके बैंक में पैसे आएंगे और ये प्रॉफिट एंड लॉस को क्रेडिट कर देगा। तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से अकाउंटिंग सीखना है। जो ये रेंट देगा ना, किसको रेंट देगा सर, ये ये सामने वाले पार्टी को। तो ये जो जितना टोटल रेंट होगा लाइफ में, टोटल रेंट पूरे लाइफ में, जैसे फॉर एग्जांपल पांच हजार रुपए है और मैंने दस साल के लिए लीज पे लिया है, तो टोटल रेंट कितना देगा ये, पचास हजार। समझ रहे हो?
इसके बाद दो चीजें हैं यहाँ पे, इसको हम क्या बोलेंगे, मिनिमम लीज पेमेंट, एमएलपी बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? एमएलपी। चलिए और एक्सप्लेन करते हैं, सारे वर्ड्स जानना जरूरी है। आपके सामने एक व्यक्ति मैंने क्या बनाया सर, ये बना दिया मैंने लेसी। अब आपको पता है लेसी कौन है? जिसने सामान किराए पे लिया होगा, फटाफट कमेंट में बताइए लेसी कौन है, जिसने सामान किराए पे लिया होगा या जो किराए पे देगा, बताइए। सर आर्ट साइड से था लेकिन मैंने ग्रेजुएशन में bcom लिया है। मनीष आपको फिर थोड़े से इलेवेंथ की कुछ क्लासेस देखनी पड़ेगी जो कि मैंने कंटेंट में मैं डलवा दूंगा, अपडेट करवा दूंगा आपके फोल्डर में। आप बताइए कि रेंट, मैंने क्या क्वेश्चन पूछा था, लेसी जो रेंट पर लेगा, बिल्कुल सही, जो रेंट पर सामान लेगा उसको लेसी बोलेंगे। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं भैया, ये रेंट पे सामान लेगा और एक ऐसा व्यक्ति भी होगा जो रेंट पे सामान देगा, है ना, ये रेंट पे सामान देगा तो इसको क्या नाम दिया था हमने, सर लेसर बोला था। हम finance lease कर रहे हैं, पहले ऑपरेटिंग लीज की बात नहीं कर रहे, पहले हम finance lease कर रहे हैं। तो एक एसेट्स ना इसने रेंट पे दिया, एक एसेट्स लिया रेंट पे इसने, एक एसेट सपोज इसने रेंट पे ले लिया, किस पे लिया सर इसने, रेंट पे, और रेंट बोला कि मैं पांच हजार रुपए दूंगा ईयर में, मैं कितने पेमेंट करूंगा, पांच हजार। और इसने जो एसेट्स लिया है ना रेंट पे, उसका टाइम है सपोज करो नाइन ईयर। क्या टाइम है उसका, नौ साल। और जो ये एसेट्स था ना इसके पास, इसके पास जो एसेट्स था नौ साल के बाद वापस इसके पास एसेट्स आ जाएगा ना। कब आ जाएगा इसके पास, आफ्टर, आफ्टर नाइन ईयर ये एसेट्स रिटर्न बैक आ जाना है किसके पास, लेसर के पास। और इस एसेट्स का लाइफ जो था मान लेते हैं दस साल था, इस एसेट्स का लाइफ दस साल था और जो ये एसेट्स का कॉस्ट था, फेयर वैल्यू यानी मार्केट फेयर वैल्यू, एफबी बोल रहा हूं, मार्केट फेयर वैल्यू, वो था मान लेते हैं साठ हजार, या जनरली हम इसको मान लेते हैं उसका था पचास हजार। यानी लेसर ने एक एसेट्स पचास हजार का, जिसकी लाइफ कितनी है दस साल, उसको रेंट पे दे दिया लेसी को, और हर महीने ये पांच पांच हजार रुपए इसको रेंट देने वाला है। और इसने इस एसेट्स को कितने टाइम के लिए किराए पे लिया, नौ साल के लिए। तो इसका मतलब ये रेंट जो देगा दैट इज पैंतालीस हजार, और after the completion tenure nine year ये इसको एसेट्स वापस देगा जब, तो इनके और इनके बीच में ना एक बात होगी, एग्रीमेंट होगा। ये कहेगा यार तूने तो एसेट्स पूरा ही यूज कर लिया, अब ये एसेट्स मैं किसको दूंगा लीज पे, एक काम कर तेरे तो यूज में ही है, तू ये वाला एसेट्स खरीद ही ले। तो मार्केट फेयर वैल्यू से इसे कम पे ऑफर किया जाएगा और इसे बोला जाएगा चल एक काम कर तू <clears throat> ये एसेट्स तेरे को दे दिया जाएगा। लेकिन ये बात एंड में ना बोल के स्टार्टिंग में ही ये बात तय हो जाता है कि भाई मेरे को तो नौ साल के किराए पे दे दे और ये एसेट्स मैं ही खरीद लूंगा तेरा तीन हजार में, खत्म कर कहानी। यानी ये पर्सन एक अपने मन से वैल्यू बोलेगा, एक ऐसा वैल्यू बोलने वाला है ये, और वो वैल्यू किस लिए बोलेगा, ये खरीदने के लिए। किस लिए बोलेगा, खरीदने के लिए, परचेज करने के लिए। किस लिए? और ये परचेज करने का जो ये वैल्यू बोल देगा ना, कौन बोलेगा परचेज कर लूंगा, लेसर बोलेगा या लेसी बोलेगा? लेसी बोलेगा। उसको बोलेंगे हम गारंटेड वैल्यू। उसको बोलेंगे क्या हम, गारंटेड वैल्यू। यानी इसने गारंटी दे दिया कि भैया मैं तेरे इस एसेट्स को खरीद लूंगा दो हजार में, इस एसेट्स को खरीद लूंगा मैं दो हजार। किसने बोला, लेसी ने। इसको बोलेंगे हम गारंटेड वैल्यू, यानी गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू।
जिसको शॉर्ट फॉर्म में अब मैं बोलूंगा G R V, guaranteed residual value, और ये क्या हो गया, रेंटल वैल्यू। तो क्वेश्चन आता है सर, अगर आपने एक वर्ड होता है मिनिमम लीज पेमेंट, एग्जाम में यही पूछा जाता है, दैट इज इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एम एल पी। ये पता है क्या होता है, रेंट और प्लस में जी गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू। तो आप मेरे मुझे बताइएगा एमएलपी, इस सवाल में मुझे निकाल के बताइए कि एमएलपी क्या है लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या मैंने बताया कैसे निकलता है मिनिमम लीज पेमेंट? एमएलपी का मतलब मिनिमम लीज पेमेंट, जितना रेंट हुआ हो टोटल, जितना टोटल रेंट मिला हो और प्लस जो हमने एक प्रॉमिस किया था कि आपको हम देंगे, तो दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो उसे क्या बोला जाएगा, मिनिमम लीज पेमेंट। तो यहां पे देखा जाए तो सर होगा कितने, सर पैंतालीस हजार तो आपका रेंट था, प्लस मैंने गारंटी दिया दो हजार, तो कितना हो गया हमारा फोर्टी सेवन। यानी इस व्यक्ति के लिए कितना हो गया फोर्टी सेवन। अच्छा, गारंटी इसने दिया था ना। अब ऐसा, ऐसा भी हो सकता है, देखो कोई एसेट्स मैं यूज कर रहा हूं और दस साल से यूज कर रहा हूं, तो मेरी मालिक से अच्छी जान पहचान है। तो कई बार क्या होता है, एक दुकान जैसे मान लो मैंने ले रखी है और मालिक से मैंने दुकान ले रखी है और मेरी मालिक से जान पहचान है, दुकान एकदम कोने की है, फटा बहुत फर्स्ट क्लास चल रहा है, लीज पे लिया हुआ है मैंने। पड़ोस वाला बोल रहा है यार तुम जा रहे हो यहाँ से, बोला हाँ यार अब सारा कुछ मैंने गांव में ही सेटल कर लिया है और मैं गांव में जाके करूंगा, अब दुकानदारी उकानदारी मेरे बस की बात नहीं है, वहीं पे रहूंगा, बहुत जितना काम कर रहा था कर लिया। तो पड़ोस वाला बोलता है यार ये वाली दुकान मुझे दिलवा दे, तू तो जानता है। ऐसा हो सकता है नहीं हो सकता कि यार मैं तो मालिक से डायरेक्ट बात नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि यार वो मुझे जानता नहीं है, तू बोल के मुझे दिलवा देना ये दुकान। यानी लेसी के लेसी ये भी कर सकता है कि जो एसेट्स वो खरीदने वाला है अपने बजाय किसी और को दिलवा सकता है, यानी थर्ड पार्टी को, ठीक है ना। तो मान लेते हैं यहां एक कौन इन्वॉल्व हो सकता है हमारा, थर्ड पार्टी।
तो एमएलपी में जो आपका गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू है, इसमें कौन सा हो सकता है, या तो मेरे द्वारा दिया जाए या किसके द्वारा दिया जाए, थर्ड पार्टी के द्वारा दिया जाए, तो उसे बोलेंगे हम मिनिमम लीज पेमेंट। चलो एक सवाल का जवाब देना मुझे। मान लो मेरा रेंट है बीस हजार पर एनम और मैंने टेन ईयर के लिए लिया, और third party, third party four thousand payment करने की बात कर रहा है, ठीक है। अब देखो, जब या तो मैं गारंटी दूँगा या थर्ड पार्टी, क्या दोनों दे सकता है यहाँ पे? नहीं दे सकता। अगर मैं परमिशन दूँगा तभी थर्ड दे सकता है। थर्ड पार्टी ने बोला कि मैं इसको परचेज कर लूँगा इतने अमाउंट में। आप बताइए एमएलपी क्या है यहाँ पे? एमएलपी सर, एमएलपी क्या होगा यहाँ पे? सर सबसे पहले तो रेंट जोड़ लो आप, यानी टोटल आप दो लाख रुपए रेंट दोगे सर, दो लाख कैसे, पूरे दस सालों में, और थर्ड पार्टी ने गारंटीड वैल्यू कर दिया है, तो गारंटीड वैल्यू कितने हो गए, चार हजार, तो जवाब कितना आ जाएगा, दो लाख चार। समझ में आया एमएलपी क्या होता है? बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट है, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पे हम्म, मैं लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है एमएलपी, मैं एमएलपी लिख रहा हूँ। नंबर वन, कैसे निकालेगा लेसी, कैसे निकालेगा? टोटल रेंट जितना भी रेंट पेड होगा प्लस गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, या तो सेल्फ का हो या प्लस गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू किसका, थर्ड पार्टी का, दोनों में से किसी एक का होगा। इनको ऐड कर देंगे तो दैट इज आ जाएगा हमारा M L P. Short form use कर रहा हूँ, एम एल पी का मतलब क्या होता है? मिनिमम lease payment. ठीक है, क्लियर है ये। अब सर लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा एमएलपी, ये भी जानना होगा हमें। तो सर जो इसके लिए एमएलपी वो मेरे लिए एमएलपी, यानी सर अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से एमएलपी पूछते हो तो जितना पैसा वही देगा वही तो मिलेगा मुझे, है कि नहीं बताइए? सेम ही रहने वाला है। लेकिन एक ट्विस्ट है इसमें। Total rent paid by lessee plus unguaranteed, sorry guaranteed residual value किसके द्वारा? लेसी या फिर उसके बिहाफ पे थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी, ठीक है। साथ के साथ अब मुझे एक बात बताना, पिछले एग्जांपल पे चलते हैं फिर से। अब इसने इस वाले एग्जांपल में दो हजार रुपए का गारंटी दिया, अब ये एंड में मना भी तो कर सकता है दसवें साल में, कभी मैं नहीं खरीद रहा जा, ऐसा भी हो सकता है। और ये बड़ा चालाक होता है लेसर, लेसर इससे भी एक तरीके से गारंटीड वैल्यू रखवा लेता है और प्लस ये अपने साथ कोई और भी बायर ढूंढ रहा होता है, कोई और भी बायर ढूंढ रहा होता है। सर ऐसा क्यों करेगा बायर? मान लो आपकी मशीनरी है, आपने सामने वाले को तो बोल दिया कि दो हजार में, प्लस आप अपनी भी एक सेटिंग लगाओगे। क्या सेटिंग लगाओगे कि यार मेरा कोई एसेट्स ये महँगा खरीद ले। मान लो आपके नोन में कोई है, उसने बोला यार मैं पांच में खरीद लूँगा, इसको कितने में खरीद लूंगा मैं? पांच में। और उसने बोल रखा है कितने में? दो में। टर्म्स एंड कंडीशन तो ये है कि भाई मुझे दो में देना पड़ेगा, लेकिन बाहर वाला एक वैल्यू हमें इसका बता रहा है, नहीं बता रहा? बता रहा है पांच। तो यहां पे दो अगर मुझे मिल गए तो तीन हजार का हमारा लॉस हो जाएगा। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? क्योंकि अगर मैं इसे दो में दे दूंगा और बाहर वाला मुझे ऑफर कितने का कर रहा है? पांच का, तो वो हमारा लॉस हो जाएगा, जिसको हम बोलेंगे। और अगर इसको नहीं दिया तो हम बाहर वाले को पांच दे देंगे, तो इसका मतलब सर इसमें दो तो गारंटेड मिलना ही मिलना था, और तीन ऐसे मिले जो कि गारंटी किसी ने, तो ऐसे वैल्यू फेयर वैल्यू को अगर इनके बीच का डिफरेंस देखें तो उसको बोलते हैं अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू। ठीक है सर, अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू क्या होता है? मार्केट वैल्यू और जो लेसी ने पेमेंट बताया है उन दोनों के बीच का डिफरेंस। अगर मेरे वाले सवाल में देखो तो दो हजार इसने देना है, मैंने आउटसाइडर को, बायर को कितने में बोल दिया कि भैया मिल जाएगा मुझे पांच हजार में मिल जाएगा, तो इसको बोलेंगे हम फेयर वैल्यू। फेयर वैल्यू कितना हो गया इस एसेट्स का, जो कि रेजिडुअल वैल्यू की बात करें, रेजिडुअल मतलब लास्ट में बिकेगा, स्क्रैप में बिकेगा, कितने का है? पांच हजार। और सामने वाले ने कितना गारंटी दे रखा है, तो बताओ इसमें अनगारंटी वैल्यू कितनी है? तीन हजार। तो अनगारंटी वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पे? तीन हजार रुपए हो गई। तो यहां पे देखा जाए तो इसके अंदर प्लस हो जाएगा हमारा unguaranteed value U G R V, unguaranteed residual value भी। सर अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू क्या होता है हमारा, यहीं पे लिख दें फॉर्मूला इसका क्या हो सकता है, आप खुद बना सकते हो, फॉर्मूला है नहीं ऐसा कोई formula. Unguaranteed residual value is equal to fair value minus guaranteed residual value, यही बन गया ना। तो इसके लिए लीज पेमेंट क्या होगा, मिनिमम लीज पेमेंट कि भैया जो तेरा रेंट आया वो, और जो तूने गारंटी दिया वो, और जो अनगारंटेड दिया वो। पिछले वाले एग्जाम्पल में इसके लिए सैंतालीस हजार था मिनिमम लीज पेमेंट, क्योंकि ये सैंतालीस ही करता, और इसके लिए कितना बन जाता, क्योंकि पांच हजार का गारंटी मिल गया तो पैंतालीस और पांच इसके लिए पचास हजार माना जाता। ठीक है, तो इसके लिए ये होगा। अब इसके अंदर ना, <clears throat> इसके अंदर एक और थर्ड पार्टी आएगा।
और वो थर्ड पार्टी पता है कौन होगा? जो कि अनगारंटीड रेजिडुअल। यहाँ पे कितने पार्टी इन्वॉल्व है, मैं या मेरे बिहाफ पे कोई और? यहाँ पे पता कौन होगा भाई? तो तेरे से पेमेंट आना है या तुझसे आ जाएगा या तेरे बिहाफ पे किसी से आ जाएगा, और एक मेरे बिहाफ पे भी किसी से आ जाएगा। तो यहाँ पे कितने लग-, लोग हो गए एक तरीके से? चार हो गए। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे हमने देखा मिनिमम लीज पेमेंट किसके हिसाब से सर? मिनिमम लीज पेमेंट किसके? दोनों के हिसाब से, एक तो आपका लेसर के हिसाब से और एक लेसी के हिसाब से। हालांकि इसे मिनिमम लीज पेमेंट भी नहीं कहते, मैं इस पॉइंट को हटा देता हूं अभी, एक मिनट रुक जाइए। <clears throat> मिनिमम लीज पेमेंट तो दोनों के लिए समान ही रहना चाहिए, इन्वेस्टमेंट में डाल देते हैं इसको। मिनिमम लीज पेमेंट भाई साहब यही रहेगा, <clears throat> मिनिमम लीज पेमेंट यही रहेगा। अब यहां पे हम निकालेंगे एक वर्ड। सबसे पहले आपने क्या क्या सीख लिया यहां तक टर्म्स? मिनिमम लीज पेमेंट क्या होता है, गारंटीड वैल्यू क्या होता है, अनगारंटीड वैल्यू क्या होता है, रेंटल वैल्यू क्या होता है, लेसर कौन होता है और लेसी कौन होता है। ये सारी चीजें सीख ली आपने। अब हम देखेंगे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट किसको कहते हैं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ठीक है ना। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट ये, क्योंकि इन्वेस्टमेंट ये करेगा या ये करेगा, लेसी कर रहा है इन्वेस्टमेंट या लेसर कर रहा है, लेसर कर रहा है, तो इसके लिए ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होगा लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से? Gross investment is equal to MLP plus unguaranteed residual value. और सर अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू क्या होता है? फेयर वैल्यू माइनस में गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, इसे बोलेंगे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। देखिए पहले, मतलब जो मैं लीज में टोटल टर्म यूज कर रहा था ना, उसके बदले मैंने एक वर्ड और एड ऑन कर दिया। देखो जो इसके लिए एमएलपी होगा वो मेरे लिए एमएलपी होगा, लेकिन ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इसके लिए क्या हो जाएगा सर, इसके अंदर और एक पार्ट ऐड हो जाएगा। क्या ऐड हो जाएगा सर, एक और पार्ट बताइए, अनगारंटीड वैल्यू। अनगारंटीड वैल्यू कैसे निकालेंगे, नीचे मैंने फॉर्मूला लिख दिया और पीछे हमने समझ भी लिया। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए, यहां तक क्लियर है? बढ़ जाए आगे। चलिए अगर यहां तक समझ में आ गए तो कुछ और बातों पे हम डिस्कशन करते हैं।
चलिए सर, मान लो आज है 2023, मतलब अभी 2023 चल रहा है, और मैंने एक सामान किराए पे लिया। आप जानते इन्फ्लेशन क्या होता है? आप तो फ़र्स्ट ईयर में आ चुके हो। इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है? ये है लेसी। इन्फ्लेशन क्या होता है हमारा बताओ? महँगाई। <clears throat> ये तो हिंदी हो गया। इन्फ्लेशन जैसे मान लेते हैं एक एग्जांपल, हम आटे की बात कर लेते हैं, हर किसी के ऊपर इन्फ्लेशन अलग-अलग होता है। आटा 2000 में था 10 रुपए किलो, ठीक है ना, 10 रुपए केजी था। यानी आटा मैं 2000, 2000 क्या है सर? ये ईयर है 2000, सन 2000, ठीक है ना। 2000 में मैं एक किलो आटा कितने रुपए में खरीदा करता था? 10 रुपए में। और अब 2023 में देखा जाए तो ये आटा जो है मैं खरीदने लगा हूँ, अब बताओ कितने का आता है? 40 रुपए का। मिनिमम 40 रुपए। थोड़ा बढ़िया खाओगे, थोड़ा बहुत दिखाओगे कि हम भाई ये ब्रांड खा रहे हैं, वो ब्रांड खा रहे हैं, बीमार तो वैसे भी पड़ना ही पड़ना है, तो 40 रुपए किलो है ना। तो 10 रुपए का सामान 40। अब हमारे 10 रुपए की जो वैल्यू थी 2000, अब 2000 जितना सेटिस्फेक्शन मुझे 2000 में 10 रुपए में मिल रहा था, अब सेम सेटिस्फेक्शन मुझे 2023 में कितने में मिल जाएगा? अगर आपको कोई कहता है कि भाई मेरे को तू 10 रुपए दे दे 2000 में और मैं तेरे को 2023 में 30 रुपए दे दूँगा, तो आपको लगेगा यार 3 गुना हो गया पैसा हमारे 20 साल में, तो लग रहा है ना 20 साल में तो 3 गुना होगा, लेकिन ये तो आप लॉस में हो। सोचो, जो सामान उस दिन खरीद सकते थे और उसके पेमेंट देने के बाद भी आज आप 30 रुपए में नहीं खरीद पा रहे हो, ऐसा ही होगा ना। तो आपको एक पल को ऐसा लगेगा यार मेरे पैसे तो डबल ट्रिपल हो गए, बढ़िया है दे देते हैं। लेकिन इन्फ्लेशन रेट को अगर आप देखोगे ना तो आपको पता लगेगा आप तो नुकसान में बैठे हो। यहाँ पे भी आपका 10 रुपए का लॉस है, यानी हमारा रुपए का value day by day depreciate होता जा रहा है। पहले 100 रुपए खर्च करते थे तो 100 रुपए बड़े दिनों तक चलता था, अब 100 रुपए में कुछ भी नहीं आता। बोलते हैं ना, पहले जमाने में आपने सुना होगा, आप अपने दादा दादी से जब आप बात करेंगे तो वो बताएँगे कि पहले भाई 20 रुपए में पूरे महीने का खर्चा चलता था।
और उसमें भी पैसे बच जाते थे बीस रुपए तनख्वाह में। आज बीस रुपए में एक ब्रेड का पैकेट भी अच्छा नहीं आ रहा। तो वो क्या है, उस टाइम पे बीस रुपए आज के दस हजार के बराबर हो चुके हैं, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं जब ये पॉइंट्स आया ना, आप ये समझ पा रहे हो कि ये तो कई बार आपको बैंक में ना होता है क्या है, बैंक के अंदर ऐसा रहता है कि भाई आप देखते हो कि पैसे डालो और दस साल में डबल। जब भी इन्वेस्टमेंट करना है तो आपने ये देखना है इन्फ्लेशन रेट। आप देखते हो ना कि भैया हमने बैंक में एफडी कर दिया एक लाख रुपए और दस साल बाद हमें मिल जाएगा दो लाख रुपए। अब आपको ये चेक करना है कि अगर आपका आज दस रुपए किलो आटा है और दस साल बाद अगर बीस रुपए किलो आटा है तो आपके पैसे डबल नहीं हुए, आपके पैसे डबल नहीं हुए, सिर्फ इन्फ्लेशन रेट को कंपनसेट कराया गया, आपको कोई बेनिफिट नहीं है यहाँ पे। और अगर बैंक वाला आपको बोल दे कि दस के बदले हम अठारह दे देंगे तब तो आप नुकसान में ही हो, तो बैंक में पैसा जमा करना बेवकूफी है। हाँ, बैंक वाला बोले कि मैं आपको इसके बदले पच्चीस कर दूंगा दस साल में, तब आपने पांच रुपए इन्वेस्टमेंट पे कमाया है। दस के आपके पच्चीस हुए हैं तो आपने पंद्रह रुपए नहीं कमाए, सिर्फ कितने कमाए, पांच रुपए। तो ये समस्या पता है किसके पास आ गया, ये समस्या आ गया लेसर के पास। ये सेम समस्या क्रिएट हो गया पता है किसके पास सर, ये सेम समस्या आ गया हमारा लेसर के पास। सर क्या समस्या है इसमें लेसर के पास? वो आज एक एसेट्स खरीद लेता था जिसकी कीमत थी पचास हजार और इसने सामने वाले पार्टी को रेंट पे दे दिया, इसको दे दिया है किस किस पे, रेंट पे, और इसने प्रॉमिस किया कि मैं भाई तेरे को छह हजार रुपए दे दूंगा और दस सालों तक दूंगा, और एसेट्स की लाइफ भी दस साल है मान लो। तो ये तो एक पल को ये सोच रहा है कि भाई मेरे तो पचास हजार के कितने बन जाएंगे दस साल बाद, साठ हजार, यानी पचास हजार के कितने बन रहे हैं, और प्लस रेजिडुअल वैल्यू भी मिल जाएगा तीन हजार रुपए, तो मेरे तो बन गए कितने, तिरसठ हजार, तो मैंने तो तेरह हजार कमा लिया। नॉर्मल इंसान तो यही सोचेगा भाई पचास का सामान दिया, दस साल के लिए किराए पे दिया, तिरसठ बन गए, बढ़िया है। लेकिन अब ये देखेगा कि यार अगर मैं पचास हजार बैंक में एफडी करता तो वो तो एक लाख बन जाता, दस सालों में तो डबल हो जाता लगभग लगभग, तो ये तो नुकसान में रहा, ये चालाकी में तो नहीं रहा। तो अब ये क्या करेगा, लीज पेमेंट डिसाइड करेगा इन्फ्लेशन रेट को ध्यान में रखते हुए, और पहले कैलकुलेट कर लेगा, यानी जो ये रेंट दे रहा है पहले साल में, फर्स्ट ईयर में जो इसको रेंट मिलेगा छह हजार तो मिल रहा है इसको रेंट, लेकिन ये छह हजार के बराबर ही नहीं है।
कम हो गई इसकी वैल्यू तो, क्योंकि जो चीजें मैं एक साल पहले 6000 में खरीद पा रहा था, एक साल बाद वो 6000 में है ही नहीं। तो मान लेते हैं वो 90% हो गया है, 0.9 हो गया है, तो ये मानेगा कि भैया मुझे कितने मिल गए, 5400। तुम 6000 दे रहे हो ना, वो 6000 के बराबर नहीं है, वो कितने के बराबर है, 5400। फिर दूसरे साल इसको रेंट मिलेगा 6000, तो बोलेगा भैया 6000 थोड़ी मिला, और दूसरे साल दो साल बाद तो 6000 की वैल्यू और कम हो जाएगी। मान लेते हैं 0.8 हो गया दो साल बाद, तो ये हो गया आपके 48। अब तीसरे साल मान लो 6000 मिलेगा, यानी भाई 6000 मुझे तीन साल बाद मिल रहा है, तो इसकी वैल्यू और क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। मान लेते हैं 0.7 हो गया तो 42। तो इसे हालांकि आपको नजर आ रहा है कि तीन साल में 18,000 इसे मिले हैं, लेकिन एक्चुअल मायने में देखा जाए तो तीन साल में इसे 18,000 नहीं मिले। एक्चुअल मायने में देखा जाए तो सर तीन साल में इसको मिले हैं मात्र 14,400। कितने मिले हैं, 14,000। यानी जो 18,000 है उसकी आज की डेट पे कितनी वैल्यू है, 14,400। तो इस पॉइंट को जब हम रुपए को प्रेजेंट वैल्यू से कंपेयर कर देते हैं, इसको बोला जाता है प्रेजेंट वैल्यू। पीवी कर दिया मैंने, इसको क्या बोला जाता है, प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है ना। तो what is the present value sir, जो पेमेंट हमें हर साल मिल रहा है कई सालों के बाद मिलेगा, तो हम आज ही पता कर लेंगे कि भाई तू कल 6000 देगा उसका प्रेजेंट वैल्यू ये होगा, अगले साल देगा उसका प्रेजेंट वैल्यू ये होगा, उससे अगले साल देगा प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट मतलब आज के हिसाब से। ऐसे ही मैं 10 सालों का कैलकुलेट कर लूंगा, अगर मेरा 50,000 रुपए से ऊपर बैठ रहा होगा प्रेजेंट वैल्यू तब तो मैं इन्वेस्टमेंट कर दूंगा, अगर 50,000 से कम बन रहा होगा प्रेजेंट वैल्यू तो मैं इन्वेस्टमेंट के लिए मना कर दूंगा, बोलूंगा भाई तेरे को 50,000 रुपए आज दे रहा हूं और तू मुझे 10 साल बाद लौटाएगा और 10 साल बाद वो मेरे 40,000 के बराबर का वैल्यू रह जाएगा, तो मैं क्यों दूं तुझे किराए पे। समझ रहे हो? तो बैंक वाले जो ब्याज व्याज देते हैं ना, ये कभी ब्याज नहीं देते, ये सिर्फ इन्फ्लेशन रेट दिया जाता है और ब्याज नहीं होता। वो लोगों का थॉट होता है, वो आगे चल के आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट में पढ़ोगे ये सारी चीजें कि क्या चीजें हैं। आपको बस एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पे दिखाया जा रहा है, ठीक है। यानी सर जो लीज मिल रहा है यहाँ पे, हमें इन सभी लीज का प्रेजेंट वैल्यू भी निकालना पड़ेगा, है ना। और सर प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकाला जाता है, आपको निकालना नहीं है, मैं कैलकुलेटर पे निकालना भी बता दूंगा कि कैसे निकाला जाता है। और हर बार आपको क्वेश्चंस में गिवन होता है कि भैया प्रेजेंट वैल्यू कैसे होगा।
ठीक है ना। एक तो आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, एक मैं निकालना बता दूंगा। चलो एक बार क्वेश्चन में गिवन है, एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर उसी को मैं निकालना भी सिखा दूंगा साथ के साथ कैसे। कैलकुलेटर आप सभी के पास है तो आराम से आप सीख सकते हो। तो अब हमें क्या करना है, पहले देखा ग्रॉस और फिर एमएलपी अनगारंटेड वैल्यू, फिर आपका <clears throat> मिनिमम लीज पेमेंट क्या है। अब निकालेंगे सर, एक और पॉइंट निकालेंगे, पहले हम प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं तब देखेंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन में देखेंगे तब मैं यहाँ पे लिखूंगा। एक आपके सामने क्वेश्चन है, ये आपके बुक में नहीं है, ये क्वेश्चन अलग से लिया गया है। ये सीए इंटरमीडिएट का क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन था, यहाँ पे देख लिया। तो देखते हैं, कहता है fair value of machine, machine कितने का है सर, 48 लाख का है, जिसका लीज टर्म कितने साल होगा, 5 साल, और हर साल मुझे 8 लाख रुपए का लीज रेंट मिलेगा। गारंटेड, इसने गारंटेड दे दिया कितना हमारा, 1,60,000, 1.6। और इसने एक्सपेक्टेड रेजिडुअल वैल्यू यानी market value, fair value expected करता है कि भैया कितना मिल जाएगा। आप यहां पे क्या अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू निकाल पाओगे? क्या बताया था अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, जितना गारंटी दिया और फेयर वैल्यू दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू। निकाल पाओगे नहीं निकाल पाओगे? और ये रेट दे रखा है इंटरनल, इसको हम इंप्लिसिट रेट भी बोलते हैं, और दैट इज ये इन्फ्लेशन रेट होता है। और बोलता है कि भैया इन्फ्लेशन रेट ऐसा है, अगर आज के 1 रुपए आपको कल 1 साल बाद को 1 रुपए देगा तो वो 1 रुपए के बराबर नहीं होगा, वो छियासी नाइन सिक्स के बराबर होगा पॉइंट। और अगर 2 साल बाद को 1 रुपए देगा तो वो इसके बराबर होगा, अगर 3 साल बाद कोई देगा तो वो इसके बराबर होगा, 4 साल बाद देगा तो कोई 5 साल के बाद होगा। ये रेट कई बार आपको तो दे रखा है तो आप तो निकाल दोगे, अभी मैं आप निकाल के भी दिखा दूंगा। अगर ये रेट ना दे रखा हो तो कैलकुलेटर पे कैसे निकालते हैं वो भी मैं बता देता हूं। देखो कैलकुलेटर पे कैसे निकाला जाएगा। आपको कैलकुलेटर पे 1 डिवाइड, स्टेप नंबर 1, 1 फिर डिवाइड करना है, कितने परसेंट है आपका 15 है, तो 1 प्लस में 0.15, यानी आप पहले ही डिटरमाइन कर ले 1 प्लस में 0.15 कितना होगा। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो 1 डिवाइडेड बाय 1.15 बन रहा है, ठीक है। तो आप कैलकुलेटर पे 1 डिवाइडेड बाय 1.15 कर लिया। अब इक्वल टू प्रेस करना है बस, जैसे इक्वल टू प्रेस करोगे पहले साल का आ जाएगा, जो यहां पे दिख रहा है एग्जैक्ट वैल्यू दिखेगा आपको। फिर एक बार और प्रेस करोगे तो दूसरे साल का आ जाएगा।
एक बार और प्रेस करोगे तो कौन से साल का आ जाएगा, तीसरे साल का आ जाएगा। एक बार और प्रेस करोगे तो कौन से साल का आ जाएगा, चौथे साल का। देखो चौथे साल का सत्तावन सत्रह आ रहा है, वहां भी सत्तावन सत्रह है पॉइंट राउंड फिगर में। एक बार और प्रेस करोगे तो कितना आ जाएगा, पांचवें साल का। इसको जितने साल का चाहिए equal to equal to press करते जाना है आपको, उतने साल का मिल जाएगा। बाय चांस आपको एग्जामिनर ने दिया नहीं ये डिस्काउंटिंग रेट और बोल दे, इसको डिस्काउंटिंग रेट भी बोलते हैं, ठीक है ना, याद रखना। कुछ कुछ वर्ड है जो कि हमारे बुक के हिसाब से थोड़े टेक्निकल वर्ड होते हैं, लेकिन समझोगे तो मतलब बड़ा आसान होता है उसका, ठीक है ना। तो उसको डिस्काउंटिंग रेट ही बोल देते हैं कि डिस्काउंट करके हमारे पैसे कम हो रहे हैं, तो इसका मतलब डिस्काउंटिंग हो गया हमारा पैसा, ठीक है। अब क्वेश्चन में पूछा गया अन अर्न लीव फाइनेंस। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालना है, क्या बताया है, लीज्ड अ मशीन, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालना है, लिमिटेड कुछ भी नहीं बताया। अब हाँ, ये लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं निकालना है, मैं बता देता हूं किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालेंगे हम, लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले तो आपको हर साल का लीज अमाउंट पहले हम नॉर्मल निकाल लेते हैं लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एमएलपी, एमएलपी निकालना है किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सर, एमएलपी या फिर एमएलपी की जगह पे मैं बोल दूं ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालना है, डायरेक्ट ग्रॉस इन्वेस्टमेंट किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, आप देख लो एक बार फॉर्मूला भी दिखा देते हैं ताकि आपको याद रहे। कहाँ चला गया भाई, नहीं फॉर्मूला चार्ट बनाया था ना हमने, ये रहा। मुझे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालना है किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, क्या ऐड करना है क्या लेस करना है, देख लो आप, निकाले वहां पे, यही सेम अप्लाई करेंगे। हमें चाहिए एमएलपी, एमएलपी में क्या ऐड कर देंगे, और एमएलपी कैसे निकलता है सर, एमएलपी निकलता है ये प्लस में गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू। अगर मैं एमएलपी का फॉर्मूला लिखूं यहाँ पे, MLP is equal to rent यानी लीज प्लस में गारंटीड रेजिडुअल, ठीक रहेगा ये। चलिए अब निकाल के देखते हैं यहाँ पे, आ जाओ आ जाओ, क्वेश्चन कहाँ है, ये रहा। तो सर रेंट, रेंट कितना है, रेंट कितना है, यानी मिनिमम लीज टर्म्स है ना, लीज रेंटल कितना है हमारा सर, लीज रेंटल, अरे दो दो, ओहो, चलो अब लिख लेते हैं इसको, पहले हम डाल देते हैं। चलिए Lease rental. Sir lease rental क्या है? पाँच सालों तक और एक साल का आठ लाख, तो आठ लाख इंटू में पाँच, दैट इज चालीस लाख। अब इसमें क्या ऐड कर दोगे सर? गारंटीड वैल्यू, तो गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू कितना गारंटी दिया था उसने? एक साठ ऐड कर देंगे। और आपको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालने के लिए इसके अंदर और प्लस क्या कर दो, अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, क्योंकि ये हिस्सा तो एमएलपी आ गया अनगारंटीड, तो अनगारंटीड कितना आया भैया? फेयर में कितना मार्केट में चल रहा था? तीन लाख, तुमने गारंटी कितने की दे रखी है? एक साठ का, तो कितने बच गए? एक चालीस। इसका मतलब टोटल कितने हो गए? तिरतालीस लाख। चालीस और तीन तिरतालीस होंगे ना, यानी इसकी वैल्यू ये आ गई, समझे? अब मैं जानना चाहता हूं इसकी प्रेजेंट वैल्यू भी बताओ आप, तो प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे? बहुत ही सिंपल है हमें, लेकिन पांच सालों का अलग अलग करना होगा। मैं टेबल ही बना देता हूं यहाँ, यहाँ पे लिख लेते हैं अमाउंट, यहाँ पे लिख लेते हैं पीवीएफ और यहाँ पे लिख लेते हैं उसका प्रेजेंट वैल्यू। चलिए ज्यादा नहीं चाहिए। यहाँ पे अमाउंट लिख लेते हैं, अमाउंट की जगह पे मैं रेंट लिख दूं, रेंट, और यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू जिसको पीवीए बोलते हैं, और प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर को एफ बोल देते हैं, इसको पीवीएफ भी बोला जाएगा। और कितने परसेंट हमारा पीवीएफ? पंद्रह परसेंट है ना, और कितने सालों का हमारा पंद्रह परसेंट, पांच सालों का, तो फाइव ईयर का पंद्रह परसेंट। ऐसे करके कुछ लिखा हुआ कई बार बुक में मिलेगा, तो इसका मतलब ये होता है, बाकी आप ना भी लिखो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, सिर्फ पीवीएफ लिख दोगे। इसके बाद इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आ जाएगा प्रेजेंट वैल्यू। इसको अगर मैं नंबर वन दे दूं, इसको नंबर टू, तो प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, एक गुणा में दो, ठीक है। चलिए इसके में क्या लिखोगे सर, इसमें ईयर लिख लेते हैं। पहले साल में रेंट कितना मिलेगा, आठ लाख, और पहले साल का पीवीएफ फैक्टर क्या है, जीरो पॉइंट एट सिक्स।
ठीक है सर, दूसरे साल में कितना मिलेगा और इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या दे रखा है, सेवन फाइव फाइव कितने, सिक्स वन। तीसरे साल में और इसका क्या वैल्यू है, सिक्स फाइव। फोर्थ ईयर में, लेकिन फोर्थ ईयर में अस्सी वैसे मिल रहा है, लेकिन इसका वैल्यू क्या बन जाएगा, कितने percent, five one eight. Fifth year में इसका वैल्यू क्या बन जाएगा, फोर नाइन सेवन टू। अब फोर्थ ईयर में ही मुझे ये भी वैल्यू रिसीव होगा और ये भी वैल्यू रिसीव होगा, क्योंकि ये चौथे साल में मिलेगा। ऐसा तो है नहीं कि पहले साल में ये मुझे बेच दूंगा मशीनरी को। ये कब मिलेगा हमें, सॉरी फिफ्थ ईयर में। कब मिलेगा हमें, फिफ्थ ईयर में। तो फिफ्थ ईयर में हमें और भी चीजें मिलने वाला है, दैट इज आपका वन सिक्सटी और वन फोर्टी। तो सर इसका भी रेट क्या होगा, zero point four nine seven two और zero point four nine seven two. अब इसको मल्टीप्लाई करो, इसका शॉर्टकट भी है लेकिन हम शॉर्टकट पे नहीं जाएंगे बिल्कुल भी, ठीक है, हमें लॉन्ग प्रोसेस से ही जाना पड़ेगा अभी फिलहाल। शॉर्टकट हम एफएम जब करेंगे तब सिखाऊंगा मैं। Six nine five six eight zero point seven five six one six zero four eight eight zero point six five seven five पाँच लाख छब्बीस हजार point five seven one eight four five seven double four zero. मैंने कई जगह पे अस्सी हजार लिख दिया है ना, और ये अस्सी हजार नहीं है, आठ लाख है। तो ये कहीं आप कैलकुलेशन करें तो गलत ना समझ लेना, ये, ये, ये ठीक है। इनटू में point four seven four nine seven two, ये आ गया three nine three nine double seven, चलो एक साठ, ये आ गया seven nine five five two.
वन फोर्टी, ये आ गया six nine six zero eight, अरे सिक्स जीरो एट, ठीक है। अब इन सभी को जोड़ दो, इन सभी को क्या करो, जोड़ दो। तो जोड़ते हैं six nine five six eight zero, six zero four double eight zero, five two six triple four five seven four four zero, three nine double seven six zero, seven nine five five two, six nine six zero eight. Total check कर लेना, गलत भी हो सकता है ये। Two eight three zero nine two zero, total check कर लीजिएगा। तो टोटल वैल्यू यहाँ पे कितना आ रहा था, जबकि यहाँ कितना आ गया। तो हमारा ये भी एमएलपी है, ये क्या था हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ये भी हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट ही एक तरीके से है, ठीक है ना। अगर मैं एमएलपी बोलूं, <clears throat> ये भी क्या है हमारा, क्योंकि यही सारा टोटल किया है, ये भी क्या है हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, लेकिन ये प्रेजेंट वैल्यू है उसका। ऊपर वाला ग्रॉस इन्वेस्टमेंट नॉर्मल है और ये वाला जो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकाला है वो क्या है हमारा प्रेजेंट वैल्यू है। यहां तक देखिए पहले, यहां तक किसी को डाउट? वन प्लस वन फाइव कैसे होगा, जोड़ दीजिए आप सिंपल। वन फाइव क्या है, ये रेट पंद्रह परसेंट को हम one point, one, zero point one five बोलते हैं पंद्रह परसेंट को, ठीक है। पंद्रह परसेंट को जीरो पॉइंट वन फाइव बोलते हैं। शायद आपकी किताब में भी ये क्वेश्चन हो सकता है मेरे ख्याल। पहले बताइए यहां तक क्लियर है तो फिर मैं एक और पॉइंट आगे ऐड कर दूं, बताइए जल्दी जल्दी बता दीजिए यस और नो। है क्या सेम क्वेश्चन? अच्छा दिखाना आप बताइए सभी बच्चे को जितने भी लाइव है, फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगा, एक और पॉइंट लिखने वाला हूं। हम्म हम्म हाँ, क्योंकि अभी नया आया है तो उसके हिसाब से दे देते हैं। चलो।
सर फिफ्थ ईयर के बाद एक साठ क्यों किया? फिफ्थ ईयर के बाद, क्योंकि ये फिफ्थ ईयर के बाद मुझे और भी ये पैसे मिलेंगे। एक लाख साठ हजार क्या है सर, ये भी मिलेगा मुझे पांचवें साल, और ये भी मुझे एक चालीस भी पांचवें साल में मिल जाएगा, पॉइंट ऑफ व्यू लेसर, तो इसलिए इसका भी मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया। यानी यहाँ पे ये प्रेजेंट वैल्यू सिंपल है, ग्रॉस, ये ग्रॉस इन्वेस्टमेंट है, ये प्रेजेंट वैल्यू नहीं है, नॉर्मल जितना दिख रहा है उतना जोड़ लिया, और ये क्या निकाल लिया, प्रेजेंट वैल्यू। अब निकाला जाता है अनअर्न, ऐसा पैसा जो कि आपने अर्न ही नहीं किया, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, अनअर्न, इसे इंटरेस्ट बोल देते हैं या अनअर्न इंटरेस्ट बोल देते हैं या फाइनेंस इनकम बोल देते हैं। देखो यहाँ पे पूछा है ना असर्टेन, फाइनेंस इनकम बोल देते हैं। सर अनअर्न कैसे निकालोगे फाइनेंस इनकम? बहुत simple, is equal to gross investment minus में प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, क्या फॉर्मूला लिखा, ये जो आया और ये जो निकाला दोनों का डिफरेंस, उसे क्या बोलेंगे, अर्न इन। वो पैसा जो आपने कमाया नहीं, दिख तो रहा था लेकिन आपने कमाया नहीं, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, 43 लाख माइनस 2830920, यानी ये आ गया 1469080। देखिए यहां तक समझ में आया? यानी वेरी सिंपल, पहले क्या निकाल लोगे आप, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट भी पता चल गया, एमएलपी भी पता चल गया, ये किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, लेसर। अगर लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से होता तो क्या ये वाली वैल्यू लेते हम? नहीं लेंगे, लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाली वैल्यू नहीं लोगे, और यहां पे भी ये वाली वैल्यू नहीं आएंगे, बाकी सब सेम रहेगा।
ठीक है, इसके बाद पूछा जाता है नेट इन्वेस्टमेंट क्या होता है। नेट इन्वेस्टमेंट पहले यहाँ तक समझ में आया? एक क्वेश्चन देखें और बुक का ही देख लेते हैं। ठीक है, बुक में दिखाओ कौन सा इन्वेस्टमेंट नेट वाला है कोई क्या, या पहले <clears throat> आपके बुक का क्वेश्चन नंबर बुक्स ऑफ लेसर है ये। <clears throat> इलस्ट्रेशन वन ही करते हैं। नेट इन्वेस्टमेंट पूछा है क्या? किसी में नहीं पूछा नेट इन्वेस्टमेंट। हम्म, चलो मैं अलग से करा दूँगा वो फिर। यहाँ तक क्लियर है? अब आपको एक क्वेश्चन मैं देता हूँ करने के लिए, या मैं ही कर दूँ, आप बताना। पहले ये फॉर्मूले वगैरह फिर से ध्यान दे दो। ये अभी finance lease चल रहा है, इसके बाद आएगा ऑपरेटिंग lease. ऑपरेटिंग lease बहुत सिंपल है, बस थोड़ी सी आठ नौ केसेस है, वो केसेस कराऊँगा, खत्म हो जाएगा। हम्म, चलिए आ जाते हैं आपके बुक के क्वेश्चन पे। मैंने एक ही क्वेश्चन लगाया था क्या? हाँ एक ही लगाया था अलग से। हम्म, इलस्ट्रेशन थ्री, और ये एज इट इज दस नंबर में सवाल आएगा आपका, दस नंबर में as it is. Last year के पेपर में जो आया वो भी मैं दिखा दूँगा अभी। आपके सामने क्वेश्चन है, जितने बच्चे लाइव क्लास में हैं, पहले पाँच मिनट दिए जा रहे हैं बस आपको। क्या निकालना है? ग्रॉस इन्वेस्टमेंट जीआईएल, और क्या निकालना है? अनअर्न्ड finance lease, इसे यूएफआई भी बोल देते हैं। आप शॉर्ट फॉर्म बुक में देखोगे तो कंफ्यूज मत होना। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कैसे निकालते हैं अभी देख लिया, अनअर्न्ड कैसे निकालते हैं वो भी देख लिया, दोनों एकदम फटाफट से निकाल के दिखा दो। फिर मैं पाँच मिनट आपको दे रहा हूँ, पाँच मिनट के बाद फिर मैं करूँगा इसको। ठीक है, पाँच मिनट आपको दिए जा रहे हैं। अरे भाई डेप्रिसिएशन तो मैंने बोला है, आप लिख लो जो चीजें मैं बोलता हूँ कि डेप्रिसिएशन आपके अलग टीटीएस में चलेगा, ये तो मैं एक्स्ट्रा क्लासेस में ले रहा हूँ। आपका पूछा क्या गया है? जब इसने पूछ लिया आपसे अनअर्न्ड फाइनेंस, हाँ, तो इनकम तो लेस ही निकालेगा ही नहीं। कौन निकालेगा इनकम? हमेशा लेसर ही निकालेगा।
क्वेश्चन का पेज नंबर बता दो क्या है। 15.4 इलस्ट्रेशन 3, 14, 15.14। हो गया? करे चेक आपने सही किया या फिर गलत किया। इसके अंदर एक पार्ट और ऐड कर देंगे नेट, ठीक है। चलिए हम्म। क्वेश्चन में कहता है कि भैया आपकी मशीनरी है कितने रुपए की, हाँ मशीनरी कितने रुपए की है आपकी? क्वेश्चन में कहता है आपकी मशीनरी जो है वो 30 लाख और जो लाइफ है वो कितना है हमारा 5 साल। रेंटल दे रखा है, कितना दे रखा है आपका? आपका 5 लाख रुपए हर साल का गारंटेड दे रखा है आपको ये, और एक्सपेक्टेड दे रखा है आपको ये लाइफ। आपका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न यानी वही आ गया सेम। आपका 5 साल का आपका फैक्टर दे रखा है अलग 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 हर जगह पे, ठीक है। तो आप फटाफट से क्या निकालेंगे सर, फटाफट से निकालेंगे हम कि हमारा ग्रॉस क्या पूछा गया है कि आपका ग्रॉस लीज क्या है, एक तो ये बताइए। दूसरा पूछा गया आपसे कि अनअर्न्ड finance lease क्या है ये बताइए। तीसरा मैं ऐड कर देता हूं यहाँ पे नेट इन्वेस्टमेंट बताइए। नेट इन्वेस्टमेंट का फॉर्मूला क्या होता है मैं यहीं लिख देता हूं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट माइनस में अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम, ठीक है। चलिए सर सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। तो अगर हम ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालें क्या बनता है, रेंट सर रेंटल लीज कितने का है, 5 लाख। कितने सालों तक मिलेगा सर, 5 सालों तक मिलेगा। तो कितने हो गए सर, 25 लाख हो गया। प्लस कर दो इसके अंदर क्या, जो आपका गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू था, तो गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू कितना हो गया सर, सवाल कितना कहता है हमारा, 1 लाख।
और इसी के अंदर प्लस कर दो अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, जो कि कितना बन रहा है आप बता सकता है कोई? अस्सी हजार। तो ये आ गए छब्बीस लाख अस्सी हजार। अब इसी का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लें। कई बार आपको रेट वैसे एग्जाम में आता नहीं है रेट निकालना, मैं लेकिन सिखा दूंगा कि इसका ये रेट पंद्रह परसेंट बनता कैसे है, ये भी निकालना आना आगे एफएम में सिखाया जाता है कि भैया तुम रेट भी खुद ही बनाओ और सवाल भी तो खुद ही बनाओ। ये हो गया, एक और आ जाना है कॉलम, एक और आ जाना है ईयर, है ना। ईयर आपका जो अमाउंट है, प्रेजेंट वैल्यू, और आपका प्रेजेंट वैल्यू नहीं पीवी फैक्टर है, नहीं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और आपका प्रेजेंट वैल्यू। चलिए, पहले साल में इनकम, दूसरे साल में इनकम, तीसरे साल में इनकम, चौथे साल में इनकम, पांचवें साल में इनकम, ये तो रहेगा ही रहेगा, प्लस पांचवें साल में एक लाख ये भी आ जाएगा और प्लस पांचवें साल में अस्सी हजार ये भी आ जाएगा। ये पांचवें साल में क्या है, गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू है, और ये क्या है, अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, और ये सारा क्या है हमारा रेंटल रीज है, ये सारा का सारा रेंट है। तो आप एक कॉलम और बनाना चाहो तो यहाँ पे लिख सकते हो रेंट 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 और उसके आगे लिख सकते हो। समझ में आई बात आपको? चलिए अब इसका फैक्टर देख लेते हैं क्या दे रखा है। Zero point seven five six one zero, पहला एट है, ओके अब बताते जाना। <clears throat> पहला क्या है जीरो पॉइंट नाइन सिक्स, दूसरा है जीरो पॉइंट, तीसरा है जीरो पॉइंट, चौथा है जीरो पॉइंट, पांचवा है जीरो पॉइंट फोर नाइन, और इसके बाद तो यही चलेगा। चलो मल्टीप्लाई करो, कितना आया पहले, इसके बाद जीरो फिफ्टी, इसके बाद, इसके बाद डबल जीरो, इसके बाद, इसके बाद।
जीरो भी आएगा ना। इसके बाद अब ये टोटल कर लेते हैं हम। सबसे पहले क्या आ गया, दोबारा बताओ। One seven six double five ये आ गया। तो सबसे पहले आपका ग्रॉस इन्वेस्टमेंट पूछा गया, तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होता है sir? Gross investment is equal to M L P plus में अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, जो कि हमारा निकल के आया छब्बीस लाख अस्सी हजार। अब पूछा गया आपसे क्या, अनअर्न्ड, अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम है ना, फाइनेंस इनकम, फाइनेंस इनकम। तो इसका क्या होता है हमारा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट माइनस में present value of gross investment है ना। तो सर ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या हो गया हमारा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या था हमारा, छब्बीस लाख अस्सी हजार माइनस प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, वैसे मैंने यहाँ पे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट बोल दिया लेकिन बोलना ये चाहिए present value of MLP plus में यूआरजी, ऐसे बुक में बोला जाएगा आपका, ठीक है। तो माइनस कर देते हैं one seven six double five nine six, तो कितने आ गए, नाइन वन जीरो फोर। अब मैंने एक और क्वेश्चन ऐड कर दिया, नेट इन्वेस्टमेंट भी बता दो। तो नेट इन्वेस्टमेंट में क्या होगा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट में से हम क्या माइनस कर देंगे, अनअर्न्ड finance lease U F I. तो आपका इसमें से बस ये माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा नेट इन्वेस्टमेंट। तो बताइए नेट इन्वेस्टमेंट क्या होगा हमारा, छब्बीस लाख अस्सी हजार माइनस में nine one double four zero four, क्या आ गया, क्या ये नया पॉइंट आ गया बुक से अलावा। बताइए क्या है, इसको माइनस करिए आप, one seven six five five nine six, इन सबको अलग-अलग कलर से कर देते हैं, कंफ्यूजन ना हो। ये मैंने अपना एक अलग निकाला है नेट इन्वेस्टमेंट, इसको कर देते हैं इससे।
और ये मैंने अलग निकाला है, इसको कर देते हैं इससे, और ये अलग है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है ना लास्ट वाला, आप फिर कंफ्यूज मत होना, ये किताब में आपको नहीं मिलेगा, ये मैंने अपनी तरफ से ऐड ऑन करके लिखवा दिया है कि ये भी निकाला जा सकता है। मैं रेट निकालना भी बता दूंगा। यहां तक कोई दिक्कत? क्लियर है? आंसर भी चेक कर लीजिए, क्या सेम है आंसर आ गया। चलिए <clears throat> देखिए यहाँ पे बोलने का क्या तरीका आपने ये याद रखना है, G I L M L P plus में ये दे दिया इसने और नीचे यहाँ पे निकाल दिया। यू एफ आई का मतलब होता है अनअर्न्ड, इसके शॉर्ट फॉर्म, मैं पूरे फॉर्म लिख रहा हूँ, शॉर्ट एब्रीविएशन आप पढ़ लेंगे, ठीक है। अब लेसी के बुक्स में देखा जाए तो वो तो ऑपरेटिंग लीज के पॉइंट में आएगा। अब आ जाते हैं, एक क्वेश्चन ये है, इसके अंदर ना आपका इंटरेस्ट भी कैलकुलेशन पूछा जाएगा, लेकिन अभी आप मिनिमम लीज पेमेंट निकालेंगे lessee in the books of lessee, ये पॉइंट गलत लिख, ठीक है। यहां तक पहले क्लियर है पॉइंट सारा, है ना। अब मैं एक लास्ट ईयर टेन ईयर में जो सवाल आया, टेन ईयर लिया तो है नहीं, मैं पढ़ देख लेता हूँ क्या सवाल आया। अगली क्लास से ना टेन ईयर के भी साथ के साथ ही निपटा लेंगे। ये bcom ऑनर्स के पेपर में लास्ट ईयर में इसमें आया था क्वेश्चन, एमसीक्यू टाइप पूछ लिया था, आपके बुक के पीछे भी होगा कि सर इसके अंदर ये बताइए कि ये finance lease है या क्या है। इसमें एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पूछा गया था, finance lease है, ऑपरेटिंग लीज है, मिनिमम रेंट पेमेंट क्या है, ये सारी चीजें पूछ लिया गया था। प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एमएलपी क्या है ये बताइए बी पार्ट में, और फिर सी पार्ट में explain the operating lease lessor lessee के पॉइंट ऑफ व्यू से। लास्ट में दे रखा है, ये लास्ट क्वेश्चन ही है। और प्रोग्राम में क्या आया था दिखाओ, सॉल्व करा है नहीं करा प्रोग्राम में देखो। कई बार ना बुक के अंदर जो पेपर होता है उसमें बदल दिया जाता है, दिखाना प्रोग्राम में, प्रोग्राम है, प्रोग्राम ऑनर्स तो एक ही बन गया अब तो, बुक तो एक ही है, कोई बात नहीं। आपको यहां तक तो पूरा क्लियर है ना, एकदम क्लियर है। एक तो ये सवाल करोगे, कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी करोगे। एक क्लास और रखते हैं इसमें, जो कि कल छह बजे रखेंगे, एक और क्लास, ठीक है। कल शाम को छह बजे इसको खत्म कर लेंगे, क्योंकि फिर जर्नल एंट्री भी कराना है और इनके बीच में देखो डिफरेंस भी है ना, आ, आ, जो ऑपरेटिंग और finance lease में। आप देखिए कौन से कौन से क्वेश्चन करेंगे।
प्रैक्टिकल असाइनमेंट भी कर लेंगे ना, एक तो ये कर लोगे, ठीक है। Finance lease, complete present value of minimum lease, क्या समझ में आ रहा है present value of minimum lease क्या है, कैसे निकालेंगे इसके? Allocate finance charge over the lease, finance charge कितना होगा एलोकेट, ये मैं सिखाऊंगा आपको अगली क्लास में, बस पहला पॉइंट करेंगे। डेप्रीशिएशन, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट ये निकालना है इसमें, अनअर्न्ड finance lease निकालना है, दो क्वेश्चन हो गए इसमें, बाकी मल्टीपल है आपका। A short term lease which often cancel is no, जो कि कैंसिल हो जाता है, ऑपरेटिंग लीज है या finance lease है या ऑफर्ड लीज है या लीवरेज है। ये एमसीक्यू एक बार पढ़ लेंगे, बाकी आपके में एमसीक्यू तो है नहीं इतना, इसलिए। चलिए कंप्यूटराइज अकाउंटिंग तो देखो आपने खुद करना पड़ेगा। तो आज की क्लास को हम यहीं पे खत्म करते हैं। देखो दो क्वेश्चन हो, तीन क्वेश्चन हो गए होमवर्क में, ये तीनों क्वेश्चन कल करके आना है। कल मैं इसके जर्नल एंट्री और ऑपरेटिंग लिस्ट पूरी तरीके से मैं खत्म कर दूंगा। उसके बाद हम परसों सुबह क्लास रख के ई एस नाइन को भी खत्म कर लेंगे, रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन, जितने भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है इन डिटेल अलग से टाइम निकाल के कर लेंगे पहले, ताकि एग्जाम में, अब एग्जाम में कितने नंबर का सवाल आया था मैं बता देता हूँ। ये, ये आया था सर, एक क्वेश्चन आया था हमारा बी पार्ट, बारह नंबर का क्वेश्चन आया था ये लीज का, और उसी के साथ छह नंबर का क्वेश्चन आया था explain the accounting treatment operating lease in the books of lessee, यानी टोटल अठारह नंबर का इस चैप्टर से सवाल पूछा गया है bcom ऑनर्स के अंदर, ठीक है। नाइनटी, नब्बे नंबर का पेपर आएगा आपका, अठारह नंबर का ईच क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन आएंगे नब्बे नंबर का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सेवेंटी फाइव का नहीं बनेगा। हाँ, जो सीबीसीएस वाले बच्चे हैं, पुराने कोर्स वाले, उनका तो अठारह नंबर का ही बनेगा। क्लियर? छोटा सा कॉन्सेप्ट, क्योंकि ये चैप्टर आधा अधूरा रहता ना तो फिर दिक्कत रहता है कि सर ये चैप्टर हुआ भी और नहीं भी। मैं ये मन में था कि इस चैप्टर को पूरा करके खत्म कर दो ताकि रहे कि सर ये चैप्टर तो हो गया है कंप्लीट। तो <clears throat> lease में मैं स्टार्टिंग से एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं, पांच मिनट लगने हैं। सर लीज के अंदर दो शब्द थे और लीज का मतलब होता है किराया, और ये दो तरीके के बेसिकली लीज होते हैं, ऑपरेटिंग और फाइनेंसिंग। अब लीज के अंदर एक होता है लेसर जो कि अपने एसेट्स को किराए पे देता है, और एक होता है लेसी जो कि किराए पे लेता है। जैसे मैंने एक एग्जांपल में इसने अपने एसेट्स को किराए पे दिया है तो ये लेसर माना जाएगा, और इसने एसेट्स को, मशीनरी को किराए पे लिया है तो उसे माना जाएगा लेसी।
इसके बाद हमने देखा सर लीज के टाइप, दो टाइप होते हैं, ऑपरेटिंग लीज और फाइनेंसिंग लीज। सर दोनों में फर्क क्या होता है? फाइनेंसिंग लीज में मेनली जो हम एसेट्स को किराए पे लेते हैं वो काफी लंबे समय के लिए लेते हैं और मेजर पार्ट हम यूज कर लेते हैं उसका। मेजर पार्ट का मतलब अगर किसी एसेट्स का लाइफ दस साल है तो हम मान के चलो उसमें से आठ साल, सात साल, नौ साल हम रेंट पे ले लेंगे, और फिर जब एसेट्स बिल्कुल रेंट वगैरह नहीं देंगे तो वो एसेट्स खरीद भी सकते हैं हम। एक ये हमारा रहता है किसका, finance lease का। दूसरा डेप्रिसिएशन भी हम ही चार्ज करेंगे, जिसने जिसका किराए पे एसेट्स लिया वो नहीं चार्ज करेगा, हम करेंगे। दूसरी तरफ ऑपरेटिंग लीज बहुत शॉर्ट टर्म के लिए होता है और डेप्रिसिएशन हम चार्ज करेंगे इसका ऑपरेटिंग के अंदर। तो इसके बाद हमने फाइनेंसिंग लीज में क्या देखा सर, कुछ इसके जो इंडिकेटर्स होते हैं, जैसे कि जो इसके सिम्टम्स है कि फाइनेंशियल लीज होगा। कई इस पिछली बार भी क्वेश्चंस पूछा गया था एग्जाम में, बताइए इसमें से ये ऑपरेटिंग है ये फाइनेंसिंग। अगर इसके इंडिकेटर आपको याद रहेंगे तभी आप जवाब दे पाओगे। इसके बाद हमने क्या देखा था सर, इंडिकेटर के बाद लीज क्या होता है एक्चुअल, फिर दोबारा हमने समझा, कुछ जर्नल एंट्री भी देख लिया। बाकी जर्नल एंट्री जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आप बुक में देखोगे तो इजीली समझ में आ जाएगा। बायर और सेलर को मान के आप जर्नल एंट्री देखोगे। इसके बाद हमने देखा था गारंटीड वैल्यू क्या होता है, मिनिमम, सबसे पहले एमएलपी क्या होता है, मिनिमम लीज पेमेंट। तो मिनिमम लीज पेमेंट अगर देखा जाए तो मैंने फॉर्मूले में लिखा था या कहीं नहीं लिखा, आ, यहाँ क्वेश्चन किया था ना, इधर लिखा है, दोनों लिखा है ना लेसी के पॉइंट से एमएलपी। हाँ सर, मिनिमम लीज पेमेंट क्या होता है, तो मिनिमम लीज पेमेंट जो है ना, एक सेकेंड, ठीक है सर, मिनिमम लीज पेमेंट क्या होता है, बहुत सिंपल सा है कि जितना किराया, अब ये लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे मिनिमम, और लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच सकते हो, मेनली लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, जितना किराया हमें मिला है और प्लस एसेट्स यूज के बाद उसको जब बेचेंगे तो अभी वो बता देगा कि कितने का खरीदा जाएगा, तो वो गारंटीड वैल्यू होगा। उन दोनों को ऐड कर देंगे, दैट इज एमएलपी यानी मिनिमम लीज पेमेंट। लेकिन अब इसके बाद एक वर्ड आता है हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होता है हमारा, मिनिमम लीज पेमेंट के अंदर हम अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू को ऐड कर देते हैं, यानी जो पहले हमने रेंट प्लस में आपका गारंटी वैल्यू प्लस अनगारंटी जो उसने नहीं दिया मार्केट में कहीं से मिल सकता है उसको ऐड कर देते हैं। अब सर अनगारंटीड वैल्यू क्या होता है, सपोज करो जो मेरे साथ एक पर्सन था, अगर मैं अनगारंटीड वैल्यू की बात करूं तो अनगारंटीड वैल्यू में आपका आ जाएगा, चलिए मैं यहीं पे ले लेता हूं क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है। अनगारंटीड वैल्यू सपोज करते हैं कि एक व्यक्ति और ये दूसरा, ये है लेसर और ये है लेसी। अब लेसर इसको अपना एसेट्स किराए पे देता है, मान लेते हैं पांच हजार रुपए साल का और दस सालों के लिए, और इसको ऑफर भी करता है कि इस एसेट्स को आप खरीद लेना दो हजार रुपए में। तो इसके बाद ये तो हो गया हमारा लीज का अमाउंट यानी पचास हजार रुपए, और आगे हम इसमें प्लस कर देंगे sir, what is the plus, minimum guarantee value, या फिर इसको हम बोलेंगे गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू। ठीक है, कितना प्लस कर देंगे सर, दो हजार, दैट इज कितने का हो गया ये, बावन हजार रुपए। इसके साथ साथ ना लेसर बड़ा चालाक होता है, लेसर ना इस, इस एसेट्स को बाहर भी पता करता है कि भैया कितने का बिका। सपोज बाहर कोई व्यक्ति ऐसा है जो इस एसेट्स को पांच हजार रुपए लेने के लिए रेडी है, तो देखा जाए तो भैया इसको बेचूंगा तो दो ही हजार मिलेंगे और जो बाहर बेचूंगा तो पांच मिलेगा, तो यहाँ मेरा नुकसान हो जाएगा। तो नुकसान जितने का हो जाएगा ना इसका, उसको अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू बोला जाएगा। उसको क्या बोला जाएगा, अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू। समझ में आई बात आपको? इसके बाद हमने देखा था सर प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है। प्रेजेंट वैल्यू होता है कि रुपए की वैल्यू डेप्रिशिएट होती है और वो सारा करा था। आज हम क्वेश्चन में एक तो ऑपरेटिंग लीज को खत्म कर लेंगे और सेकंड हमारा टारगेट है कि आपका इंटरेस्ट कॉस्ट निकालना कितना होता है। जैसे कि पहले क्वेश्चंस का ये पार्ट तो होपफुली आपने किया होगा, होमवर्क में दिया था मैंने आपके बुक का, और इसमें दूसरा पार्ट है कि allocation of the finance charge over the lease period assume zero residual value. Residual value कुछ नहीं है, और अब बताइए कि हर किस्त में, हर रेंट में कितना फाइनेंस चार्ज वगैरह है, कुछ इस तरीके से। पहले और पहला पॉइंट है प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, मिनिमम लीज पेमेंट और give journal entry of the being lease books of lessee. अब यहाँ पे किसके बुक्स की बात कर रहा है, लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा है। ठीक है, तो सबसे पहला भी क्वेश्चन कर ही लेते हैं हम। Question number one part, first part, MLP निकालना है। एमएलपी निकालने के लिए आपको यहाँ पे क्या-क्या गिवन है। सबसे पहले एमएलपी निकालने के लिए लीज ड्यूरेशन फाइव ईयर है, लीज रेंट है, रेंट दैट इज आपका लीज रेंट है कितने का, अस्सी हजार का। ठीक है, इसके अंदर टाइम क्या दे रखा है कि आप कितने साल तक दोगे, पांच साल। तो टोटल जो लीज होगा ना दैट इज चार लाख बन जाएगा। इसके बाद कहता है गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, तो guaranteed residual value is that is चालीस हजार। अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू हम इस्तेमाल करते हैं ग्रॉस के लिए। हम किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। जबकि क्वेश्चन क्या पूछता है? मिनिमम लीज पेमेंट, एमएलपी पूछ रहा है, ये ग्रॉस नहीं पूछा, तो इसमें हमारा इसका कोई काम नहीं होगा। समझे बात आप? आगे कहता है फेयर वैल्यू बीइंग लीज का हमारा फेयर वैल्यू, यानी हमें लीज जो एसेट्स था वो तीन लाख बीस हजार रुपए में हमें पड़ रहा था, मान लेते हैं उस एसेट्स की बात करते हैं। इंटरेस्ट इम्प्लिसिट रेट या आईआरआर भी बोल देते हैं या फिर कॉस्ट भी बोल देते हैं, वो बारह परसेंट है। तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो एमएलपी क्या आ जाता है? एमएलपी आ गया हमारा चार लाख चालीस हजार। लेकिन सवाल में एमएलपी जो पूछता है उसका प्रेजेंट वैल्यू पूछ रहा है, हमें तो पांच सालों का प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। ठीक है, कैसे निकालेंगे सर पांच सालों का प्रेजेंट वैल्यू? देखिए हर बार आपको ना प्रेजेंट वैल्यू का रेट गिवन होगा, ध्यान रखिएगा, प्रेजेंट वैल्यू का हर बार का रेट गिवन होगा। पहले हम ले लेते हैं ईयर, फिर ले लेते हैं अमाउंट, फिर डिस्काउंट रेट कह लो, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कह लो, और इसको फिर हम टोटल कर देंगे इधर। ठीक है, ये लीजिए ईयर, जो आपका अमाउंट है यानी लीज अमाउंट, दूसरा पीबीएफ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, तीसरा इसका हमारा जो टोटल है, और इसको टोटल को बोलेंगे ओनली प्रेजेंट वैल्यू। सर कितने साल के लिए है? एक, दो, तीन, चार एंड पाँच। रेंटल वैल्यू हर किसी का एग्जैक्टली क्या है सर? सेम है, दैट इज आपका eighty thousand rupees, eighty thousand rupees. और प्रेजेंट वैल्यू का हमें यहाँ पे रेट दे रखा है, देखो zero point zero point eight nine zero seven nine zero, zero point seven zero zero, सात सौ, इसके बाद six two five five two. पांचवें साल ना एक और चीज आएगी, that is a guaranteed amount जो था ना वो भी आ जाएगा, यानी फिफ्थ ईयर में हमारा गारंटेड अमाउंट भी आ जाएगा, दैट इज चालीस हजार। इसको हम गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू बोल देंगे। ठीक है, इसमें भी यही रेट लगना है हमारा फाइव फाइव टू। चलिए, अगर हमें <clears throat> अस्सी हजार कितने, seventy one two hundred, sixty three two hundred, fifty six thousand, ये कितने हो गए, बयालीस, नहीं sorry forty nine sixty, forty four one six zero, twenty two zero eight zero. अब इनका टोटल कर दीजिए, that is seven one two double zero, six three two double zero, fifty six thousand, four nine seven six zero, double four one six zero, double two zero eight zero. That is आ गया ये three zero six four double zero. ये क्या आया सर? ये आया एम एल पी। तो सर ये क्या आया? ये भी एम एल पी। ये आपका अभी का जो नॉर्मल अमाउंट है वो वैल्यू है, और ये क्या है सर? ये उसका प्रेजेंट वैल्यू है। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक क्लियर है सभी को? अब पहला क्वेश्चन हम कर चुके हैं, बस जर्नल एंट्री अभी हम देख लेंगे, जर्नल एंट्री भी बता दूँगा, सिंपल सा है। एलोकेशन द फाइनेंस चार्ज, मेरा आज का मेन मुद्दा ये था कि एलोकेशन फाइनेंस चार्ज को बताना। मैं जर्नल एंट्री यहीं कर दूँगा, पहले मैं फाइनेंस चार्ज, क्योंकि उसके साथ ही हो जाएगा, फाइनेंस चार्ज बताना। <clears throat> तो सर फाइनेंस चार्ज बताने के लिए भी एक टेबल की हेल्प लेते हैं। वैसे ये ना हायर परचेज एक चैप्टर पहले हुआ करता था फाइनेंशियल अकाउंट में, अब हटा दिया गया है आपके सिलेबस में से, तब हम यूज किया कर सकते थे वहाँ पे। और ये बहुत जगह यूज होता है। पहले ले लेंगे प्रिंसिपल, फिर ले लेंगे इंटरेस्ट, और फिर ले लेंगे हम <clears throat> टोटल ड्यू, और एक कॉलम और बन जाएगा। देखते हैं कितने यूज होते हैं कॉलम इसमें से। Finance charge, sir finance charge जो लगेगा वो पूरे पाँच सालों तक लगेगा, है ना, और पहले साल से लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं एक पल को मान लेता हूँ जो फाइनेंस चार्ज लगेगा, मैं ईयर लिख देता हूँ, first year, second year, third year, fourth year और फिफ्थ ईयर, करेक्ट। और हमारा टोटल जो, अ, टोटल हमारा जो अमाउंट था उसका हमें अगर मेरे से पूछा जाए विदाउट प्रेजेंट वैल्यू तो मैं चार चालीस के हिसाब से निकालूँगा, अगर प्रेजेंट वैल्यू लोगे तो ये निकालोगे three zero six four double zero, three zero six six four double zero. अब इसके ऊपर ही तो इंटरेस्ट दोगे आप, क्योंकि फाइनेंस चार्ज का मतलब क्या है, एक तरीके से जो मैंने अपना लीज पे दिया है, तो मैं कुछ जब भी कोई एसेट्स किसी को किराए पे दूंगा तो मेरा एजेंडा ये नहीं है कि दस हजार का एसेट्स और दस हजार मेरे किराए वापस आ जाए। मेरा एजेंडा क्या होगा, दस हजार अगर मैं लगा रहा हूं, इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, तो उसे मेरे पंद्रह सोलह हजार तो बने कम से कम। तो जो चार पांच हजार रुपए का आपका ये जो बन रहा है ना बीच का डिफरेंस, उसे हम प्रॉफिट के नाम से नहीं बोलते, उसको फाइनेंस चार्ज के नाम से बोलते हैं। और दैट इज सिंपल शब्द में बोलूं तो इंटरेस्ट बोल लो एक तरीके से आप उसके ऊपर, ठीक है ना। तो यहाँ पे <clears throat> इसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा हमारा, क्योंकि उसका एसेट्स का वैल्यू ये है तो इसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा टोटल। इसके ऊपर अगर इंटरेस्ट की बात करते हैं, एसेट्स का वैल्यू मीन टोटल एमएलपी पे लगेगा ये, ठीक है ना, एमएलपी पे। तो six zero sorry three zero six four double zero क्या रेट था हमारा, twelve point six, twelve point six percent. तो ये जो आ गया ना फाइनेंस चार्ज आ गया सर, कितने आया, थ्री एट सिक्स जीरो सिक्स आ गया। ये क्या आया sir, that is a finance charge. अब अगर ये फाइनेंस चार्ज है और आपका लीज जो है अस्सी हजार का है, तो आपको पता चल गया होगा फाइनेंस चार्ज मतलब अस्सी हजार के पेमेंट में तो इतना तो इंटरेस्ट ही गया, तो प्रिंसिपल क्या होगा, इन दोनों का डिफरेंस। अगर अस्सी हजार टोटल पेमेंट है रेंट का, उसमें फाइनेंस चार्ज जुड़ा हुआ है अड़तीस छह सौ छह, तो अगर मैं बोलूं बताओ प्रिंसिपल कितना दिया, तो बाकी प्रिंसिपल ही जाएगा, तो माइनस कर देते हैं अस्सी हजार, तो ये आ गया हमारा four one three nine four, ठीक है। अब सेकेंड ईयर में हम इसके ऊपर इंटरेस्ट थोड़ी ना देंगे, क्योंकि हम प्रिंसिपल, मान लो आपने दस लाख रुपए का, सपोज करो कि आपने एक दो तीन चार पाँच छः दस लाख रुपए का कर्जा लिया है और आपका दस परसेंट का ब्याज है, तो अगर आपका दस परसेंट का ब्याज है तो दैट इज, इसका मतलब आपका ईयर वन में आप बोलोगे सर हमारा ब्याज जो होगा वो एक लाख रुपए होगा, है ना। अगर सपोज करो ईयर वन में आपने ब्याज दे दिया, उसके बाद आपने एक पेमेंट भी किया है, मान लेते हैं पांच लाख रुपए, उसको रिफंड भी कर दिया है, तो आने वाले टाइम में आप उसे दस लाख पे ही ब्याज दोगे या पांच लाख पे दोगे आप उसे, क्योंकि पांच रिफंड कर दिया है तो पांच ही तो कर्जा बचा है, तो उस पे ब्याज दोगे। सेम यहाँ पे आपका कर्जा ये था एक तरीके से समझो, उसमें से आप इतना तो रिफंड ही कर चुके हो प्रिंसिपल, तो जो आपको इंटरेस्ट देना चाहिए दैट इज देना चाहिए आपको three zero six four double zero minus four one three nine four. अब जो बचेगा उस पे हमें ब्याज देना चाहिए। सिंपल सा लॉजिक है ये तो, है ना।
minus four one three nine four. अब ये बचा हमारा two five two six five है, two six five double zero six, ठीक है। ये अभी सेकेंड ईयर ही चल रहा है हमारा। तो अगर हम इंटरेस्ट निकालते हैं तो इंटरेस्ट क्या आएगा, अब इसके ऊपर निकलेगा twelve point six percent, that is इसका फाइनेंस कॉस्ट आ गया three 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 nine zero. और आपको दूसरा भी रेंट कितना गया होगा, अस्सी हजार, लीज तो फिक्स है, तो प्रिंसिपल कितना गया इसमें से माइनस कर देंगे अस्सी हजार, तो सर दैट इज आ गया four six six zero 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 ten आएगा, है ना, four six six one zero, correct है। अब जब तीसरे साल का सेम ऐसे ही हमें ब्याज कैलकुलेट करना होगा तो हम क्या करेंगे सर, फिर से हमारा ये रहेगा प्रिंसिपल यहाँ पर six five double zero six, लेकिन सर इसमें से तो हम पेमेंट कर चुके हैं, कितना कर चुके हैं हम, वन जीरो, तो बाकी बचेगा उसी पे तो ब्याज देंगे हम। तो two six five double zero six, two six five double zero six minus four six six one zero, तो ये आ गया हमारा two one eight three nine six, ठीक है। इसके ऊपर ब्याज निकालते हैं twelve point six, that is आ गया twenty seven five one seven, ठीक है। और रेंट तो भैया मिनिमम का अस्सी जाएगा, तो प्रिंसिपल फिर से निकालना पड़ेगा। सर बार बार प्रिंसिपल क्यों निकाल रहे हो, ताकि एग्जैक्ट फाइनेंस चार्ज निकाल पाए। Five to four eight three, ठीक है, फोर एट थ्री। चलिए आ जाते हैं अब फोर्थ ईयर में। फोर्थ ईयर में हमारा था इक्कीस आठ सौ थ्री नाइन सिक्स, जिसमें से हम पेमेंट कर चुके हैं कितना, five to four eight three का पेमेंट। अब देखोगे जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा प्रिंसिपल देते जाएंगे, इंटरेस्ट भी देखो कम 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 होता जाएगा, क्योंकि आपका प्रिंसिपल ही घट रहा है वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पे इक्कीस तिरासी छियानवे minus five two four eight three, तो यहाँ पे आ जाएगा one six five nine one three. चलिए सर, अब हमारा फोर्थ ईयर में इस पे ब्याज लगेगा, that is twelve point six percent, ये आ गया two zero nine zero five minus eighty thousand कर देंगे, क्योंकि एट्टी थाउजेंड तो सर फिक्स है, फाइव नाइन जीरो नाइन फोर है ना। फाइनली इसमें से माइनस कर देते हैं five nine zero nine four, फिफ्थ ईयर में जो मेरे पास कर्जा बचेगा one six five nine one three minus में नाइन जीरो नाइन फोर, कर्जा बचेगा मेरे पास one zero six eight one nine. अब फिफ्थ ईयर के अंदर पता है क्या होगा, आपका एग्जैक्ट नहीं बैठ पाएगा। आपको पता है कि टोटल कर्जा यही है, इसके बाद देना ही नहीं है, तो सिंपल इंटरेस्ट पता है कैसे निकालना फिफ्थ ईयर में, अस्सी हजार की पेमेंट है, अस्सी हजार में से आपकी लास्ट आपको अस्सी हजार दिया है और आपके पास कितना आउटस्टैंडिंग है प्रिंसिपल ये, तो इनके बीच का जो भी डिफरेंस होगा वो इंटरेस्ट माना जाएगा। आ, एक मिनट, ये मुझे लग रहा है मैंने ज़्यादा कम तो नहीं ले लिया। फर्स्ट ईयर हो गया हमारा यहाँ, ये सेकेंड ईयर हो गया, ये थर्ड ईयर हो गया, फोर्थ हो गया, फिफ्थ ईयर। चलिए इस पे निकाल लेते हैं। Twelve point five, sorry one zero six eight, one zero six eight one nine, twelve point six, तो ये आ गया तेरह हजार, तेरह हजार चार सौ उनसठ रुपए, ठीक है, तेरह हजार चार सौ उनसठ, साठ मान लो, माइनस अस्सी हजार, माइनस अस्सी हजार, एक मिनट इसको और थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। फिफ्थ ईयर में अब आप देखिएगा, फिफ्थ ईयर में ना हमें एक और वैल्यू रिसीव हो रहा था, दैट इज बाईस जीरो एट जीरो का, ठीक है ना। तो हमें टोटल इतना एमएलपी बना था, तो इसके ऊपर जब हम इंटरेस्ट निकालेंगे इसके ऊपर तो ये बनेगा। बाकी अगर इसमें से हम प्रिंसिपल को माइनस कर दें तो दैट इज क्या बच जाएगा हमारे पास, one three four five nine minus अस्सी हज़ार, यानी हमारा प्रिंसिपल ये आ गया सिक्स सिक्स फाइव फोर वन, ठीक है। अब नाउ हमसे पूछा गया फाइनेंस चार्ज, तो इस वाले कॉलम को अब टोटल कर लेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा फाइनेंस चार्ज आ जाएगा। देखिए ठीक है, कौन से वाला, फिफ्थ वाला, फिफ्थ के अंदर यही सेम करा मैंने, माइनस करके ये आया, प्रिंसिपल माइनस कर तो दिया मैंने, नहीं किया मैंने, एक सेकंड रह गया माइनस करना। फिफ्थ ईयर में इसको माइनस करके ये आ गया। अब इसमें से प्रिंसिपल माइनस करना था ना, ओके, कितना माइनस करना था हमारा, फाइव नाइन, लेकिन यहाँ माइनस तो किया है मैंने, मैंने ना यहाँ पे अलग नहीं किया, मैंने डायरेक्ट माइनस कर दिया। एक मिनट रुको, कंफ्यूज मत हो। देखो ये था वैल्यू, मैंने डायरेक्ट कर दिया। फिर मुझे लिखना चाहिए था one six five nine one three और minus five nine zero nine four, समझे? ठीक है, वो मैंने वहाँ डायरेक्ट कर दिया, मैंने सोचा लास्ट ईयर है तो कर देते हैं डायरेक्ट। One six five nine one three minus में फाइव नाइन जीरो नाइन फोर, क्या आ गया लो one zero six eight one nine. ठीक है, अब क्लियर। तो ये क्या था सर हमारा, ये था कैसे हम फाइनेंस चार्ज निकालते हैं। आ सकता है एग्जाम में, लेकिन मेनली तो आपका एमएलपी वाला ही पॉइंट रहता है जो कि पूछा जाता है। ठीक है, चलिए सर अब देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपको सारी चीजें मिल जाएगा, जो जो चीजें दोनों था आपके बुक में, इवन दो आंसर भी गिवन होगा और प्रेजेंट वैल्यू हमने निकाल लिया सारी चीजें। अब जर्नल एंट्री की बात करते हैं। लेसी के पॉइंट ऑफ जर्नल एंट्री में कहता है एसेट्स खरीद लिया और किससे खरीदा, लेसर से। लेसर को क्रेडिट इसलिए कर रहा है, लाइबिलिटी है, उसको पेमेंट देना है, और एसेट्स तो डेबिट ही होगा आपका जब खरीदेंगे तो। ठीक है, इसके बाद हमारा अगला ये सारा का सारा क्या आ गया हमारा फाइनेंस चार्ज। इनका थोड़ा सा करने का तरीका अलग है, इधर से चल रहे हैं, मैंने इसको थोड़ा सा सिस्टमेटिक ले लिया ताकि समझ में थोड़ा सा इजीली आ जाए। ठीक है, क्लियर है। यहाँ पे ये जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, मैंने वन से स्टार्ट कर दिया, बाकी कहानी वही है सारी घूम फिर के आप देखोगे तो जीरो में इन्होंने डैश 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 रखा, मैंने सीधा कर दिया, तो आपका आंसर दोनों का ही ऐसा नहीं है कि कुछ होगा। The, uh, the figure of finance charge fifth year has been calculated by difference between MLP fifth year due to fourth year approximately. अब कहता है कि भैया फाइनेंस चार्ज जो हमारा लास्ट ईयर का है वो हमारा अप्रोक्सीमेटली जो होगा वो निकाला जाएगा, जो कि मैंने तेरह हजार एक सौ अस्सी था और आप देखोगे यहाँ पे तेरह हजार चार सौ उनसठ आ रहा है। ठीक है, अब ये क्या कह रहे हैं अप्रोक्सीमेटली में, आप ये देखो हमारा टोटल कर्जा ये था, करेक्ट। अब जो हम है ना यहाँ पे दो प्रिंसिपल पेमेंट करेंगे, दैट इज वन ट्वेंटी का। ठीक है, लास्ट ईयर में तो अस्सी हजार रुपए का रेंट और फिर चालीस हजार जो कि हमने गारंटी लिया था, वन ट्वेंटी। तो ये क्या करते हैं इस सिचुएशन में कि लास्ट ईयर में जो हमारा किस्त जाएगा वो क्या करते हैं, मैं यहाँ पे कर देता हूँ, आप ऐसे भी कर सकते हो, ऑल्दो क्या करते हैं चलो वही बता देता हूँ। देखो लास्ट ईयर में हमारा किस्त जाएगा, ठीक है, लास्ट ईयर में किस्त पता है कितना जाने वाला है हमारा, अरे ये तो सही था, ये वाला किस्त घटा देते हैं।
इंटरेस्ट भी हटा देते हैं। अब इंटरेस्ट पे परसेंटेज नहीं लगा रहे, लास्ट ईयर में होता ही ऐसा है। लास्ट ईयर में जो किस्त जाएगा दैट इज जाएगा हमारा आठ और चार, एक लाख बीस हजार जाएगा ना। तो लास्ट ईयर के जो इंटरेस्ट या लीज बोल लो, हम पेमेंट करने वाले हैं एक लाख बीस हजार। तो आपको पता है आप पेमेंट एक लाख बीस हजार करोगे और आपका टोटल प्रिंसिपल इतना ही बनता है, तो यानी एक्स्ट्रा जो पेमेंट कर रहे हो that is part of interest. तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस अमाउंट, इन दोनों के बीच का डिफरेंस अमाउंट दैट इज आपका 120 माइनस में 106,819, तो ये आ जाएगा 13,181। ठीक है, ये आप ऐसे भी कर सकते हो। और यही फिर यहाँ पे जो अमाउंट आएगा वो सीधा इसमें से ये माइनस करोगे तो अगेन प्रिंसिपल आ जाएगा, दैट इज आ जाएगा आपका, मैं इसको हटा देता हूँ, प्रिंसिपल आ जाएगा 106,819। देखिए हाँ वो भी है, लेकिन इसके अंदर कई बार लास्ट ईयर के अंदर हम ये वाला पोर्शन फॉलो कर लेते हैं, टोटल इंटरेस्ट यानी जो गारंटी वैल्यू है उसको भी हम कवर करके चलते हैं। अगर क्वेश्चन बोले कि गारंटीड वैल्यू को फाइनेंस चार्ज में आपको नहीं लेना है, ये एक्सक्लूड करके चलना है, तो जो पहले किया था वैसे रहेगा। वहां पे मैंने गारंटीड वैल्यू को इंक्लूड नहीं किया। ठीक है, तो ये था हमारा एक फाइनेंस चार्ज का क्वेश्चन। जर्नल एंट्री था, जर्नल एंट्री एक ही था, एसेट्स अकाउंट डेबिट, जो बोला गया था कि आपको जर्नल एंट्री करना है किसके बुक में, आ, लेस, आ, लेसी के बुक में। तो लेसी क्या कहेगा कि मेरा एसेट्स खरीद लिया मैंने, और किससे खरीदा, लेसर से, बस। अब फाइनेंस चार्ज की जर्नल एंट्री अलग होती है, वो आप अलग देख सकते हो। अब आ जाए नेक्स्ट टॉपिक पे, ऑपरेटिंग lease. ऑपरेटिंग lease बहुत सिंपल है सर। ऑपरेटिंग lease में क्या होता है, इसके अंदर कोई कैलकुलेशन का पार्ट भी नहीं है। इवन दो मान लो एक व्यक्ति है, मान लेते हैं एक व्यक्ति है दैट इज मिस्टर राम, और एक व्यक्ति है दैट इज मिस्टर मोहन, और इसने एक एसेट्स ले रखा है, इसने एक एसेट्स लिया हुआ है, और जो मिस्टर राम को है वो उसको ये एसेट्स रेंट पे चाहिए, रेंट पे ये एसेट्स लेना चाहता है।
ठीक है, रेंट पे ये एसेट्स लेना चाहता है। यहाँ पे देखा जाए दो केसेस बन सकते हैं, दोनों केसेस डिस्कस कर लेंगे। ये एसेट्स जो है रेंट पे जो लेना चाहता है, ये एसेट्स का लाइफ मैं बता देता हूँ। यहाँ पे लाइफ मान लो टेन ईयर है, लेकिन ये कहता है कि मुझे जो एसेट्स लेना चाहता है ये वो मात्र फोर ईयर के लिए लेना चाहता है। ठीक है, तो ये लीज के टर्म्स है। तो ये क्या करेगा इसको, ये जो एसेट्स है जिसकी लाइफ दस साल है, ये इसको उठा के दे देगा। किसको दे देगा ये? इसको उठा के ये एसेट्स दे देगा। नाउ ये एवरी ईयर इसको पेमेंट करना चालू कर देगा, दैट इज रेंट वैल्यू, जिसे हम बोलेंगे लीज। जिसको क्या बोलेंगे? लीज। अब इसके अंदर जो ये अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनाएगा, मेजरली अब हमें बात करनी है ये कौन क्या क्या रिकॉर्ड करेगा। ये जो अपना प्रॉफिट एंड लॉस बताएगा उसके अंदर ये लीज रेंट डेबिट करेगा अपने पी एंड एल में, और ये जो अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनाएगा दैट इज ये क्या करेगा, एक तो डेप्रीशिएशन डेबिट करेगा ये, और दूसरा लीज रेंट ये अपने पास क्रेडिट करेगा। ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ लीज होता है, लेकिन कई बार प्रॉब्लम तब क्रिएट हो जाता है जब लीज बैक हो जाता है। ऑपरेटिंग लीज में लीज बैक कर देते हैं। ठीक है, ऑपरेटिंग लीज में लीज बैक कर देते हैं। तो ये सिंपल लीज था। अब देखो लीज बैक, सपोज करो मिस्टर राम जिसको पैसे की जरूरत है और इसके पास एक एसेट्स है, इसके पास एक एसेट्स है, मान लेते हैं इसका घर है, ठीक है ना, घर है, और एक व्यक्ति दैट इज मिस्टर मोहन जिसके पास खूब सारा पैसा है, जिसके पास पैसा मान लो बहुत सारा है, पैसे की कमी नहीं है, मान लेते हैं पैसे की कमी नहीं है, खूब सारा इसके पास पैसा है, ठीक है, पैसे की जरूरत इसको है। अब <clears throat> जनरली ये अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा है कि कहां हम पैसे लगाएं जिससे हमारी कमाई हो जाए। और पैसे लगाने का मतलब ये पैसे को लाख रुपए लगा के पैसे को 1,10,000 करना चाह रहा है। इसका ये इंटेंशन नहीं है कि मैं उसको खरीद लूं एसेट्स को। कभी एसेट्स को खरीदना इन्वेस्टमेंट नहीं कहलाता जनरली। आप जब अगर आपने खरीद के रख लिया तो इन्वेस्टमेंट नहीं है। आपको खरीदने के बाद रेट बढ़ने के बाद बेचना भी पड़ेगा, तभी वो इन्वेस्टमेंट कहलाएगा, क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है कि आपके रुपए को बढ़ाना है आपको, ठीक है ना। तो अब इसने क्या देखा कि इसको घर की जरूरत है, इसने इससे बात करी और इसने अपना घर इसको बेच दिया। इसने अपना घर जो भी था, इसने अपना घर इसको बेच दिया, अपना घर, अपना घर इसको बेच दिया। सपोज करते हैं इसने अपना घर बेच दिया 50 लाख में, ठीक है। नाउ जो इसका घर था अब इसने खरीद लिया 50 लाख में, इसे 50 लाख रुपए की पेमेंट कर दी। अब इसकी जरूरत जो भी थी पेमेंट की, पैसे की, वो पूरी होने लगी क्योंकि इसके पास 50 लाख आ गया। दोबारा से राम मोहन से बात करता है कि एक काम करो, ये जो एसेट्स है मुझे लीज पे चाहिए अब। यानी पहले तो ये एसेट्स क्या कर रहा है, सेल कर रहा है, और ये क्या कर रहा है, परचेज कर रहा है। यानी ये कौन हो गया, बायर, ठीक है, और ये कौन हो गया, सेलर हो गया, ठीक है। नाउ जो सेलर है जिसने एसेट्स को बेचा है, अब यही क्या डिमांड करता है कि भाई मुझे ये वाला एसेट्स किराए पे दे दो मुझे, क्योंकि मैं इकट्ठा मेरे पास 50 लाख आ गए और आपको जो भी रेंटल वैल्यू होगा वो मैं दूंगा धीरे धीरे करके, और शायद हो भी सकता है कि मैं कुछ दिनों बाद आपसे ये एसेट्स खरीद लूं। तो इस व्यक्ति को इस, इस काम को करने में कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिएगा मैंने लगाए हैं 50 लाख, इसको दे देते हैं हम 10 साल के लिए किराए पे, या 50 साल के लिए, 20 साल, जो भी लीज का टर्म्स रहा, किराए पे दे देते हैं। एक तो मेरे पास किराया आ जाएगा, मान लेते हैं कि 10 साल के लिए दे देते हैं इसको, तो 10 साल के लिए इसको दे देते हैं और हर साल का किराया 6 लाख रुपए इससे बोल देते हैं। तो यानी ये 10 सालों में इसको पैसे मिल जाएंगे कितने, 60 लाख रुपए। और फाइनली लास्ट में भी हम क्या करेंगे, ये एसेट्स इसी को दे देंगे, ले तू ही रह ले भाई घर के अंदर, कुछ ऐसा मिनिमम पेमेंट दे दे, होता है ना। घर वाली केस मैंने एग्जांपल लिया, वैसे मशीनरी का केस होगा क्योंकि घर तो भाई 10 साल बाद वैल्यू बढ़ जाएगी, जबकि मशीनरी की घट जाएगी वहां पे, तो घर वाला मैंने एक एग्जांपल लिया है। तो ये कहेगा चल भाई ठीक है, तेरे को मैं 1 लाख रुपए में ये एसेट्स दे रहा हूं, तो इसके पास कितने आ गए, 61 लाख। तो इसका जो मोटिव था वो फुलफिल हो गया, इसने 50 लाख रुपए लगा के इसके कितने कमा लिए, साठ इकसठ यानी ग्यारह लाख रुपए कमा लिए इसने, और इसका भी मोटिव फुलफिल हो गया। इसका मोटिव फुलफिल क्या हो गया सर कि इसको पैसे की जरूरत थी, पैसे भी हो गए और घर भी इसी के पास रहा। नाउ दिक्कत क्या आता है, दिक्कत ये आता है यहाँ पे लोग बाग क्या करते हैं, इनकम टैक्स बचाने के लिए दिमाग लगाते हैं। अब देखो <clears throat> इसके ऊपर देखा जाए, अगर बात करें रेंट, एक तरीके से ये रेंट पेड कर रहे हैं तो अपने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में डालेगा। उसके बाद इस एसेट्स को अगर ये finance lease के तरीके से ले रहा है तो उसका डेप्रीशिएशन भी डेबिट में डालेगा। इसको दो बेनिफिट मिल गए, क्या क्या लिखेगा, एक तो ये अपने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में रेंट भी लिखेगा और डेप्रीशिएशन भी लिखेगा। दूसरा ये क्या करेगा, अपने प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में लिख देगा क्या, रेंटल अमाउंट। ठीक है, अगर इन केस ये ऑपरेटिंग लीज वाला कॉन्सेप्ट हुआ तो ये डेप्रीशिएशन क्लेम कर लेगा। समझ रहे हो बात को। अब यहाँ पे हो सकता है कि ये पचास लाख रुपए का सामान साठ लाख रुपए का बेच दे, यानी इस एसेट्स का जो फेयर वैल्यू था ना, वो फेयर वैल्यू, इस एसेट्स की मैं फेयर वैल्यू की बात करूँ तो that is sir fair value पैंतालीस लाख था। तो पैंतालीस लाख वाला सामान इसने कितने का बेचा, तो भैया इसको फायदा भी हो गया, कितने का प्रॉफिट हो गया इस केस के अंदर सर, इसको प्रॉफिट हो गया कितने का, पांच लाख। तो पांच लाख इकट्ठा नहीं दिखाएगा ये, इसको प्रपोर्शनेटली लीज रेंट के रेशो में दिखाएगा। हर साल का रेशो क्या है, दस सालों तक जाएगा, दस साल का रेंट है तो दस सालों तक दिखाएगा one is to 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 one के रेशियो में, अगर प्रॉफिट होता है तो उस केस के अंदर। समझ रहे हो यहां तक बात? अगर प्रॉफिट होता है तो उस केस के अंदर यहां तक दिखाएगा। लेकिन ऐसा भी पॉसिबल है कि इसका फेयर वैल्यू जो है वो होता, मान लेते हैं कि पचपन लाख है ना, फेयर वैल्यू कितना हो गया पचपन लाख, तो इसका नुकसान भी हो गया। तो उस नुकसान को वो एक बार में नहीं दिखाएगा, वो दिखाएगा डेप्रीशिएशन के रेशियो में दिखा दो आप, या फिर एक साथ दिखा दो, ये इसके ऊपर मर्जी होता है। अगर जेन्युइनली इसका इस तरीके से नुकसान हुआ है तो आप एक साथ दिखा सकते हो, लेकिन अगर इसने जानबूझ के कुछ ऐसा करा है तो उसे रेशियो में दिखाने के लिए गवर्नमेंट बोलेगा। वो अकाउंट जब ऑडिट होता है तब डिसाइड होता है हमारा जनरली, ठीक है ना, तब डिसाइड होता है जनरली। यहां तक देखिए, पहले सबसे पहले इस वाले पॉइंट्स में हमने ज्यादा कुछ नहीं समझा, ओनली समझा हमने लीज बैक क्या होता है, यानी हम अपने एसेट्स को ही बेच देंगे और उसी को लीज पर वापस ले लेंगे। तो हेयर यहाँ पे ये कौन है, लेसर है, और ये कौन है, लेसी। ये कौन है सर हमारा, लेसर है, और ये कौन है सर, तो इसके ना कुछ केसेस हैं, नौ केसेस हैं टोटल, आठ नौ केसेस हैं, जिसके बाद आपको सिर्फ ये बताना होता है इसमें कि कौन प्रॉफिट कितना बुक करेगा, बस इतना बताना है। सात आठ केस आ जाएगा और किसका क्या प्रॉफिट बुक्ड होना चाहिए, जस्ट इतनी सी जानकारी देनी है, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं करना। लेकिन इसके अंदर हमें कुछ एक वर्ड देखने हैं। पहले एक बार थ्योरी भी देख लेते हैं, लीज बैक का होता क्या है, अगर आ जाता है एग्जाम में तो हम लिख सकते हैं, ठीक है ना। आपका कहाँ मिलेगा lease back, lease back, accounting, finance, lease, books of lessor, ये सब हम कर चुके हैं पहली क्लास में। Operating lease, books of lessor, journal entry, ये मैंने फाइव इलस्ट्रेशन दिया है क्या? नहीं दिया ना, आज दे देंगे। चलो जो डेप्रिसिएशन के रेशियो में बांटा जाता है वो बता देंगे। आज ही आ जाते हैं आगे। डिफरेंस ये तो नहीं है, ये है शायद ना, हाँ ये तो क्वेश्चन है उसका, पीछे रह गया ना थ्योरी। लीज बैक नहीं, लीज बैक होना चाहिए। चलो अभी इसमें दिख तो नहीं रहा, हम क्वेश्चन तो है। लीज बैक के मैंने क्वेश्चन देखे तो मैंने सोचा बता देते हैं। लीज बैक के क्वेश्चंस देखे थे मैंने अभी, ये है लीज बैक का क्वेश्चन, ठीक है। पी वन ये प्रैक्टिकल है, हाँ देखना ये पी वन प्रैक्टिकल ही होगा आई गेस, एप्लीकेशन बेस्ड, चलो वो कुछ भी कह लो, ये सारा कर लेंगे हम, अभी कर लेते हैं। अनसॉल्व ये भी आ गया, चलिए असाइनमेंट, चलिए कुछ केसेस कर लेते हैं, लिख लेते हैं। तो सबसे पहले लीज बैक का कॉन्सेप्ट पता चला, मैं थ्योरी वैसे बता दिया जो मैंने, आप एक बार रीडिंग मार लोगे आपको समझ में आ जाना है। नॉन, एक बार दिखाओ, ऑपरेटिंग है ना, ऑपरेटिंग और नॉन पे आउट लीज दोनों ऑपरेटिंग लीज ही है, हाँ इसमें नहीं है फिर भी हम कर लेते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन क्वेश्चन दे रखे हैं इन्होंने तो कर लेते हैं, क्वेश्चन तो दे रखे हैं।
हम्म। कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं ले लेता हूँ एग्जांपल। बीच में क्वेश्चंस करा हुआ भी, चलो कोई नहीं। यहाँ पे कुछ एक वर्ड है, ध्यान रखना। एक होता है fair value, that is fair value का होता है मार्केट प्राइस। एक होता है कैरिंग वैल्यू, इसको हम बोलते हैं दैट इज बुक वैल्यू, यानी जितने में हमने एसेट्स को रिकॉर्ड किया है, एसेट्स को जिस वैल्यू पे हमने रिकॉर्ड किया है, इसको हम डब्ल्यू डी वी वैल्यू भी बोल देते हैं, ठीक है। तीसरा होगा हमारा selling price, selling price, selling price जितने का बेचा है। अब मार्केट प्राइस भी तो वही हो गया सर, सेलिंग प्राइस नहीं, हमारा एसेट्स मार्केट में दस हजार का है और हमने बेचा उसको आठ हजार में, तो आठ हजार सेलिंग प्राइस है और फेयर वैल्यू कितना है दस हजार, इन दोनों में फर्क है। और कैरिंग अमाउंट आपने जितने रुपए में अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या करा हुआ है, रिकॉर्ड किया हुआ है। तीनों वर्ड समझ में आए। इसमें दो स्टेप फॉलो करने हैं तो आपको आंसर मिलेगा। Step number one, step number one that is, sir क्या स्टेप है यहाँ पे? स्टेप नंबर वन में आपको कंपेयर करना है। मैं इसको थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में बोल दूँगा एफ वी, और इसको हम मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल देता हूं आपका सी वी, ठीक है, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोल दूंगा एस वी, करेक्ट। तो कंपेयर करना है विद किसमें, F V and sorry F V and C V में, ठीक है ना। कंपेयर करना है एफ वी एंड सी वी में, दोनों में कंपेयर करना है। तो जो हमें यहां से रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा एक वैल्यू जिसको नाम दे देंगे रिवाइज कैरिंग वैल्यू दे देते हैं। रिवाइज मतलब दोनों में से जो भी मिला एक वैल्यू मिलेगा, उसको रिवाइज कैरिंग वैल्यू का नाम दे देंगे, ठीक है। फिर स्टेप टू फॉलो करना है हमें। सर स्टेप टू में क्या करोगे, फिर हम कंपेयर करेंगे कंपेयर किसमें सर हम करेंगे revise carrying value and SP मतलब सेलिंग प्राइस। अभी क्लियर हो जाएगा सारी चीजें, आठ नौ एग्जांपल में सब चीज हो जाएगा, फिर कंपेयर करेंगे, ठीक है। <clears throat> करेक्ट, यहां तक समझ में आया? मेनली इस क्वेश्चन में बताना होता है कि प्रॉफिट एंड लॉस में कितना प्रॉफिट जाएगा, या प्रॉफिट एंड लॉस में प्रॉफिट को कैरी करेंगे, या फिर कितना लॉस को बुक करेगा, कौन क्या क्या करने वाला है, कैसे करेंगे, ये बस बताना होता है। चलो एक एग्जांपल ले लेता हूं। <clears throat> केस नंबर वन, कुछ केस करते जाते हैं। केस नंबर वन, ठीक है सर। देखिए मान लो फेयर वैल्यू सौ रुपए है, सेलिंग प्राइस भी सौ रुपए है और <clears throat> कैरिंग वैल्यू भी सौ रुपए है। पहला केस, तीनों अमाउंट सौ सौ रुपए है। अब हमें क्या आंसर देना है सर, प्रॉफिट एंड लॉस में कितना जाएगा, बस यही बताना है। तो सबसे पहले अब हम देखें तो लीज बैक का पॉइंट आ जाता है कि हमने बेचा और वापस हमने ले लिया। तो हम सबसे पहले कंपैरिजन किसमें करेंगे, सबसे पहले कंपैरिजन करेंगे sir fair value and carrying value. Sir fair value कितने का है, सौ का। हमने बुक्स में भी कितने का रिकॉर्ड किया, तो हमें बुक्स में रिकॉर्ड किया तो कोई फायदा नुकसान तो हुआ नहीं, तो इस सिचुएशन में प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो जाएगा। अब सर बुक्स में कौन रिकॉर्ड कर रहा है, और फेयर वैल्यू तो मार्केट वैल्यू है, जब हमने उसको बेचा है, यहां बेचने की बात चल रही है। अब वापस से सेलिंग प्राइस आ जाइए, जब बेचा है। इसके बाद कंपैरिजन करेंगे हम किसमें सर, कंपैरिजन करेंगे हम इसको, यहाँ पे रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आएगा कोई बताएगा? यहाँ रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या होगा, रिवाइज कैरिंग वैल्यू बताओ, रिवाइज कैरिंग वैल्यू सौ ही आएगा, ठीक है। हमेशा रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आएगा हमारा नॉर्मली केस में, अभी दो तीन एग्जांपल लेने दो फिर समझ में आएगा, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे। अब अगेन हम कंपेयर करेंगे revise carrying value that is सौ और सेलिंग प्राइस कितना हो गया हमारा सौ हो गया। तो अब अगेन हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में क्या अमाउंट जाने वाला है, जीरो जाने वाला है। पहले ये देखिए, अभी मैं जब तक पांच छह एग्जाम्पल नहीं लूंगा तो बस ऐसा लगेगा कि क्या चल रहा है। जब मैं पांच छह एग्जाम्पल ले लूंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा कि करना क्या है। केस नंबर टू देखें, केस नंबर टू, अब थोड़ा समझ में आएगा आपको। सपोज करो फेयर वैल्यू पचास, कैरिंग वैल्यू पचास एंड सेलिंग प्राइस मान लेते हैं पचपन, मान लिया हमने पचपन, ठीक है। कैरिंग कितना मान लिया हमने पचपन। यहाँ पे क्या था, तीनों सौ सौ रखा तो पी एंड एल में जीरो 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 चला गया। अब हमने कैरिंग वैल्यू कितना मान लिया है यहाँ पे, पचपन मान लिया है मैंने कैरिंग वैल्यू को, ठीक है। सॉरी, सेलिंग प्राइस को हमने क्या मान लिया है, पचपन, सेलिंग प्राइस पचपन, कैरिंग वैल्यू, एक काम करते हैं इसमें पहले इसको पचपन कर देते हैं और इसको पचास ही रहने देते हैं। सारे वैल्यू चेंज करेंगे धीरे धीरे, ठीक है। चलिए सबसे पहले कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। सर कंपैरिजन किसमें होगा, कैरिंग वैल्यू पचास, सॉरी कैरिंग वैल्यू पचपन और फेयर वैल्यू पचास, मतलब हमारा पचास रुपए का होना चाहिए, लेकिन हमने बुक्स में फेयर वैल्यू कितना है पचास, बुक्स में कितने का रिकॉर्ड किया हुआ है हमने पचपन रुपए का, यानी यहाँ पांच रुपए एक्स्ट्रा करा हुआ है, तो यहाँ आपका फायदा हो गया कितना, पांच रुपए। तो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट हो जाएगा। पहले मैं रिवाइज निकाल दूं यहाँ पे, तो रिवाइज वैल्यू जो होगा, रिवाइज कैरिंग वैल्यू, तो यहाँ पे देखा जाए आपने रिकॉर्ड कितने का करा हुआ है, कैरिंग वैल्यू का मतलब क्या बताया था, बुक वैल्यू, यानी आपने रिकॉर्ड पचपन में किया हुआ है जबकि मार्केट में क्या फेयर चल रहा है पचास। तो आपको तो दोनों को कंपेयर करके रखना है, तो आपको कितने पे अपने बैलेंस शीट में रखना चाहिए। अगर आप पचपन रुपए में दिखा रहे हो तो आपके बैलेंस शीट में गलत है एक तरीके से, आपको कितने में दिखाना चाहिए पचास। तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आ जाएगा यहाँ पे पचास। ऐसे करने से जब आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में एसेट्स की वैल्यू डाउन करोगे तो आपको क्या हो जाएगा, लॉस। यहाँ पे क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। तो यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा, लॉस हो गया कितने का, पांच रुपए। अब हम कंपैरिजन करेंगे रिवाइज कैरिंग वैल्यू और क्या कंपैरिजन करेंगे हम, selling price. Revise carrying value कितना है पचास, सेलिंग प्राइस कितना है पचास। तो हमारा यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस में क्या जाएगा, जीरो जाएगा। हाँ सेलिंग प्राइस नहीं, इसको मैंने चेंज नहीं किया, इसको पचास मान रहे हैं अभी फिलहाल के लिए, पचास मान रहे हैं, अगले में पचपन लेंगे।
हमें कंपेयर करना है कि हमने बुक्स वैल्यू में कितना रिकॉर्ड किया। अब ये जो होगा ना रिवाइज का मतलब इतना लिखो, अब रिवाइज का मतलब क्या होगा, इतना लिखो आप, ठीक है। तीसरा एग्जांपल देखो, अभी चार पाँच एग्जांपल में आपको खुद क्लियर हो जाएगा, फिर बुक के भी क्वेश्चन आपके हो जाएँगे, और मुझे लगता है इस बार ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। थर्ड केस लेते हैं, पचास सेलिंग प्राइस ले लेते हैं हम पचास, फेयर वैल्यू भी ले लेते हैं पचास, और कैरिंग वैल्यू ले लेते हैं हम पैंतालीस। अब कम कर रहे हैं, ठीक है। अब पहला स्टेप में किसमें कंपैरिजन चलेगा बताओ, ठीक है। स्टेप नंबर वन कर रहे थे, step number one sir fair value क्या है पचास, कैरिंग वैल्यू कितना है पैंतालीस। तो अब हमें बैलेंस शीट में तो जो फेयर वैल्यू है उस पर रिकॉर्ड करना चाहिए जितने का होना चाहिए। तो हमारा रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा। अब हम पहले कितने का रिकॉर्ड करके चल रहे थे, पैंतालीस का। कितने का रिकॉर्ड करके चल रहे थे, क्योंकि कैरिंग वैल्यू पहले। अब कितने का रिकॉर्ड करेंगे, यानी पाँच रुपए का फायदा हो गया। तो यहाँ पे फायदा कितना हो गया हमारा, प्रॉफिट। इस पाँच रुपए को रिकॉर्ड नहीं करना, इसको डेफर कर देना है। डेफर का मतलब अभी तो बस हम ये अंदाजा लगा रहे हैं कि प्रॉफिट हो जाएगा ऐसा करने से, हर जगह पे एक अनुमान लगा रहे हैं, तो ये डेफर कर देंगे। किस किसमें, या कई बार क्या करते हैं डेप्रीशिएशन रेशो में कर देते हैं, कई बार लीज रेंट के रेशो में कर देते हैं। यहाँ पे डेफर कर देते हैं कि जब होगा तब होगा, ठीक है ना। इसको डेफर करोगे यानी प्रॉफिट ऐसे केस में होगा उसको डेफर करोगे। अब आ जाओ, क्या किसमें कंपैरिजन चलेगा अब सर, अब चलेगा हमारा revise carrying value that is पचास, और सेलिंग प्राइस कितना था, सेलिंग प्राइस भी पचास, यानी अब प्रॉफिट एंड लॉस में आ जाएगा जीरो। अब प्रॉफिट एंड लॉस में आ जाएगा जीरो। देखिए पहले ये, ठीक है, एक बार ये वाला अमाउंट नोट करो, क्योंकि मैं पीछे पेज पे जाऊँगा तो आपको रजिस्टर पे आंसर देना होगा। ये नोट करो एक बार, या मैं इसको ना एक बार और कराऊँगा, रुक जाओ। आप सिर्फ दो पार्ट नोट करो, ये ये अपने पास इमेज ले लो, ये ले लो, पीछे फिर मैं अलग-अलग एग्जाम्पल दूँगा। इस वाले को दोबारा करेंगे दूसरे एग्जाम्पल से, थोड़ा सा इसमें करेक्शन करके।
कर लिया? देखिए एक क्वेश्चन और। मैं क्या सिमेट्रिक फॉलो कर रहे हैं। चलिए। इसको सिमेट्रिक पहले सेलिंग प्राइस लेंगे, फिर फेयर वैल्यू लिखेंगे, फिर कैरिंग वैल्यू लिख लेते हैं। ठीक है, सेलिंग प्राइस पचपन एंड पचास एंड पचास। देखिए सेलिंग प्राइस पचपन, एक बार ना मैं सिमेट्रिक लूंगा, कहीं ये वाला केस हो तो नहीं है पचपन, किसी में सेलिंग प्राइस पचपन नहीं, ठीक है। सेलिंग प्राइस पचपन, पचास और पचास। सबसे पहले कंपैरिजन करो किसमें, एफ बी सी बी, यानी फिफ्टी और फिफ्टी, तो प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो। अब आप रिवाइज, रिवाइज आएगा ना, रिवाइज कैरिंग वैल्यू पचास ही आ जाएगा, एंड प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो। इसे बैलेंस शीट में लिखना है और इसे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर एंट्री करना है। इसके बाद हम आ करेंगे R C V, that is कितना आ गया हमारा, आर सी वी आ गया पचास और सेलिंग प्राइस कितना हो गया पचपन। इसका मतलब आपने बुक्स में रिकॉर्ड कर रखा है पचास का और आप इसे पचपन रुपए का बेचना चाहो तो अभी बिक जाएगा, यही मतलब हुआ। तो ये प्रॉफिट जो है हमारा ये डेफर्ड हो जाएगा। प्रॉफिट जो हुआ यहाँ पे हमारा कितने का सर, पाँच का, ये डेफर्ड हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, डेफर्ड। जब बेचेंगे तब रिकॉर्ड करेंगे। प्रूडेंस अप्रोच यही कहता है कि जब प्रॉफिट होगा तब रिकॉर्ड कर लेंगे और लॉस को अभी रिकॉर्ड कर लो। ठीक है, केस नंबर इसको थ्री दे देते हैं। Case number four, case number four, मैं सोच रहा हूँ एक पेज पे सारा दिख जाए आपको तो बढ़िया है ना। एक दो तीन चार पाँच छः, एक पेज पे ही सारा दिख जाए तो बढ़िया है। उसको भी यहीं ले आते हैं, उस केस को भी, ताकि आप कंपैरिजन कर पाओ ना। हम्म। ये केस तो देखो चल ही रहा है हमारा। केस नंबर फोर, ठीक है, ये पुराने वाला है, यहीं पे नौ के नौ केस मैं कर दूंगा, कोशिश करूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। Case number four, selling price मान लेते हैं पचपन और फेयर वैल्यू और कैरिंग वैल्यू। ठीक है, सेलिंग प्राइस हमने पचपन मान लिया, फेयर वैल्यू हमारा कितना है पचास मान लिया, और हमने आ, कैरिंग वैल्यू भी पचपन मान लिया, सपोज करते हैं पचास पचपन पचपन। ठीक है, अब कंपेयर करें, सबसे पहले हम एफ वी एंड सी वी, अब फेयर वैल्यू कितना है, पचास है, और जो केयर वैल्यू कितनी है हमारी, केयरिंग मतलब कि जितना बुक्स में लिख रखा है ये, तो एक्चुअल हमें मार्केट प्राइस को लेके चलना चाहिए एक्चुअल, तो हमारा रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आ जाएगा, पचास आ जाएगा। ऐसा करने से हमारा नुकसान हो जाता है, ऐसा करने से लॉस हो गया कितने का, तो ये हम प्रॉफिट एंड लॉस में कर देंगे। ऐसा करने से हमारा लॉस हो गया जो हम प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट कर देंगे, कितने का, पांच का। अब आगे कंपैरिजन होगा आरसीवी, आरसीवी में कितना है पचास और हमारा सेलिंग प्राइस क्या है पचपन। तो नाउ इसके अंदर फिर पांच रुपए का क्या हो गया, हमें फायदा होगा। पचास हमने लिख रखा है, बिकेगा कितने का, तो फायदा होगा। तो जो फायदा है बेचने पे होगा ना, तो पांच रुपए को हम क्या कर देंगे सर, प्रॉफिट होगा यहाँ पांच रुपए का, और उस पांच रुपए को हम डेफर्ड कर देंगे एज पर प्रूडेंस अप्रोच के हिसाब से। ठीक है, केस नंबर चार के बाद केस नंबर पांच। चलिए केस नंबर पांच मान लेते हैं सेलिंग प्राइस पचपन और फेयर वैल्यू पचास और केयरिंग वैल्यू इसको पैंतालीस मान लेते हैं एक पल को, केयरिंग वैल्यू पैंतालीस। ठीक है, सबसे पहले हमें कंपेयर करना है sir fair value and carrying value. Fair value कितना है सर पचास, केयरिंग वैल्यू कितना है सर पैंतालीस। तो रिवाइज केयरिंग वैल्यू क्या आएगा, हमारा मार्केट में पचास है, जो होना चाहिए फेयरली कितना होना चाहिए हमारा पचास होना चाहिए, लेकिन हमें बुक्स में कितना रिकॉर्ड कर रखा है हमने फोर्टी फाइव। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्ट हो सकता है आपके साथ, हमें कई बार ना यहाँ पे रिवाइज जो आएगा ना वो हमें लिखना होगा फोर्टी फाइव। रिवाइज कितना लिखना होगा, क्योंकि हम फेयर वैल्यू पचास है, लेकिन सर यहाँ पे भी तो फेयर वैल्यू पचास था, कैरिंग वैल्यू पचपन था, तो आपने रिवाइज को पचास क्यों लिया? यानी अगर आपका फेयर वैल्यू कम होगा, इस बात का ध्यान रखना, अगर आपका फेयर वैल्यू रिकॉर्ड वैल्यू से कम है, एक कॉन्सेप्ट ये भी आता है विच एवर इज लोअर, जो दोनों में से कम होता है उसे लिखते हैं हम स्टॉक के केस में सेम। अब इस वाले केस में फेयर वैल्यू पचास है, कैरिंग वैल्यू पैंतालीस है, तो आपने कम लिख लो तो इन्वेस्टर को कोई दिक्कत नहीं है। तो आप रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितना लिखोगे, 45। तो ऐसा जब करोगे तो पांच रुपए का आपका नुकसान हो गया, ठीक है। ऐसा करने से आपका क्या हो गया, लॉस हो गया पांच रुपए। जब हमारा कैरिंग वैल्यू ज्यादा होगा तो हम उसे कम कर देंगे, यानी फेयर वैल्यू के बराबर लेके आना है। लेकिन अगर कैरिंग वैल्यू हमारा कम है, यानी बुक्स के अंदर जो हमने कम लिखा हुआ है, तो हमें उसे रिवाइज करने की जरूरत नहीं है, कम वाले को चलने देना है, ठीक है। अब दूसरा हमारा कंपैरिजन होगा revise carrying value, that is आ गया पैंतालीस, और हमारा सेलिंग प्राइस कितना आ गया यहाँ पे, पचपन आ गया। सेलिंग प्राइस क्या आ गया, पचपन। दोनों में कंपैरिजन करेंगे। अब यहाँ पे क्या हो गया, फायदा हो गया। अब इस फायदे में दो पंगा है, एक तो पीछे वाला देखा जाए फायदा कितना हो गया सर, दस का। अब दस में फायदा देखा जाए तो एक तो पांच रुपए तो ऊपर जो हमने रिकॉर्ड ही कम कर रखा है उस लॉस की वजह से फायदा हो गया हमारा, और दूसरा पांच रुपए एक है जो कि हमारा जेन्युइन फायदा हुआ है। तो ये वाला जो पांच रुपए का प्रॉफिट है और ये वाला पांच रुपए का जो है, जो कि हम कंपेयर करेंगे फेयर वैल्यू पचास पचपन के हिसाब से, ये पांच रुपए तो डेफर्ड हो जाएगा और ये प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। फायदा है ना क्रेडिट में, ठीक है। एक तो डेफर्ड हो गया, कौन से वाला डेफर्ड हो गया, जब कंपेयर करो पचास से पचपन का बिक रहा है, फ्यूचर में ज्यादा महंगा बिकेगा, लेकिन पांच रुपए इसमें चला जाए, ठीक है। चलो यहीं पे केस और बढ़ाते हैं, केस नंबर सिक्स। बस दो तीन केस है, फिर आपको बुक के क्वेश्चन इसी केस के अकॉर्डिंग करोगे आराम से हो जाएगा। केस नंबर सिक्स, चलो एक और बताना। Selling price, fair value, carrying value. Selling price हम मान लेते हैं जो पचास पचास पैंतालीस, पचास पचास पैंतालीस मान लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं, कंपेयर करें फेयर वैल्यू कैरिंग वैल्यू पचास और पैंतालीस, बताओ क्या लेंगे revise, revise, revise carrying value that is forty five. अब हमारा यहाँ पे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है अगेन, तो लॉस हो गया हमारा कितने का, पांच का, जिसे रिकॉर्ड करेंगे पी एंड एल के डेबिट में। अब कंपैरिजन करो रिवाइज कैरिंग वैल्यू और सेलिंग प्राइस कितने का है ये पैंतालीस, और कितने का बिक जाएगा पचास का। तो यहाँ पे क्या होगा फायदा, तो ये प्रॉफिट चला जाएगा पी एंड एल के क्रेडिट साइड, ठीक है। क्योंकि ये रिवाइज कैरिंग वैल्यू हमने कम बुक कर रखा था इसलिए डेफर्ड नहीं किया। यहां वाले में क्या डेफर्ड क्यों किया, क्योंकि हमने इसको फेयर वैल्यू के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड किया है और उससे भी कहीं ज्यादा बिक रहा है, यानी फेयर वैल्यू क्या है, इतने का होना चाहिए, अगर उससे भी आप ज्यादा में बिक जाए आपका तो जब बिकेगा तब बुक कर लेंगे, ठीक है। चलिए।
अगले पॉइंट पे आते हैं। थर्ड प्रॉफिट एंड लॉस पैंतालीस पचास, यहाँ पे एक ये भी पॉइंट होगा, ये पांच रुपए का जो लॉस है प्रॉफिट है हमारा, क्योंकि हमने रिकॉर्ड पैंतालीस का कर रखा है और फेयर वैल्यू कितने का है, मैंने क्वेश्चन सिक्स पचास पचास पैंतालीस ही लिया ना, पचास पचास पैंतालीस पैंतालीस और पचास, रिवाइज आ गया पैंतालीस, तो प्रॉफिट आना चाहिए यहाँ, क्योंकि पचास और पैंतालीस, पचास का तो आपका फायदा ही होगा, तो जो हमारा प्रॉफिट होगा वो लेंगे जीरो एज पर प्रूडेंस, यानी जब होगा तब, डेफर्ड मान लो एक तरीके से। छः तीन, एक बार कंपेयर करो किसमें क्या लग रहा है। फाइव में पचपन पचास, यहाँ पे हमने दिखाया लॉस, यहाँ पे हमारा पैंतालीस लॉस ही आना चाहिए, लॉस ही आएगा, लॉस ही आएगा, ये लॉस ही होगा, प्रूडेंस में नहीं जाएगा, ये गलत लिखा हुआ था, लॉस ही आएगा, ठीक है, लॉस ही रहेगा। इसके बाद आ जाते हैं अगले पॉइंट पे, बस दो केस और है sir. Case number seven, case number seven, पैंतालीस सेलिंग प्राइस, फेयर वैल्यू और एक और क्या है हमारा कैरिंग वैल्यू। हम ले लेते हैं पैंतालीस पचास पैंतालीस, पैंतालीस पचास पैंतालीस, ठीक है।
अब आ जाइए, सबसे पहले कंपेयर करेंगे फेयर वैल्यू, और ये फेयर वैल्यू कितना है 50, कैरिंग वैल्यू कितना है 45। तो यहाँ पे हमारा लॉस आ गया, रिवाइज करते हैं ना पहले, तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितना आ गया 45, तो यहाँ पे लॉस आ गया कितने का, 5 का। अब कंपेयर होगा revise carrying value that is 45 और सेलिंग प्राइस दैट इज 45, तो क्या आ गया प्रॉफिट एंड लॉस में हमारा 0। ठीक है, एक और केस आ जाए, लास्ट सेकंड लास्ट केस है ये वैसे, Case number 8, selling price, fair value, carrying value, तीन के है ना 9 मल्टीपल बन जाएंगे, वही चीज़ है, कोई मिस ना हो जाए। 8 सेलिंग पचास पैंतालीस पचास पैंतालीस पचास पचास, ये वाला केस आया कि कहीं? सेलिंग प्राइस कम आया है कि कहीं नहीं आया? ठीक है चलो, अब ये आ जाते हैं, हम कंपेयर करते हैं। सर कंपेयर किसमें करोगे? सेलिंग प्राइस, सॉरी सीवी और एफवी। सीवी कितने हैं 50, एफवी कितना है 50, तो रिवाइज क्या होगा 50, प्रॉफिट एंड लॉस में 0। अब आगे आ जाते हैं, रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितने हैं 50 और सेलिंग प्राइस कितने हैं 45। अब डिफरेंस कितने का हुआ? लॉस 5 का होगा। जब ऐसा केस आ जाए तो इस लॉस को हमें एमोटाइज करना होता है डेप्रीशिएशन के रेशो में, ठीक है ना। इस या फिर यहां पे दो केसेस हो सकता है, एक तो चलो मैं पहले ये लॉस, पहले यहां तक देखो लॉस समझ में आ गया, ये लॉस, ठीक है। तो अब हमारे पास दो चीजें हैं, रेंट है और डेप्रीशिएशन, दोनों लगभग लगभग सेम ही रहेगा अगर एसएलएम वाला केस है तो। इसको कर देते हैं ज्यादा से ज्यादा रेंट लीज रेशो में, प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट, ठीक है। एक केस इधर लास्ट 9, अब क्या रह गया हमारा एक और, सेलिंग प्राइस 45, कैरिंग वैल्यू फेयर वैल्यू ले रहे हैं ना, फिर फेयर वैल्यू आप ना ऐसे ही नोट करना जैसे ये कर रहा हूं ना, ताकि आपको कंपैरिजन इजी दिख जाएगा। यहाँ पे थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया ना मैंने, तो ये 3 पॉइंट में दिक्कत हो गया, नहीं 2 पॉइंट्स में, इसको भी वैसे ही नोट कर लेना, ठीक है। फेयर वैल्यू ले लेते हैं हम 50 और कैरिंग वैल्यू ले लेते हैं हम कितने लेने हैं कैरिंग वैल्यू? पचपन। ठीक है, सबसे पहले step number one, fair value carrying value, that is आपका पचास और पचपन। तो यहाँ पे अब बताओ ये कौन से वाला केस लग रहा है, ऊपर हम कर चुके हैं ऐसा केस, क्या आना चाहिए यहाँ पे, रिजल्ट क्या आना चाहिए? पचास और पचपन, कैरिंग वैल्यू ज्यादा है, कैरिंग वैल्यू ज्यादा है, तो यहाँ पे आरसीवी, तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा, लॉस हो जाएगा। ठीक है, नहीं सेम थोड़ी है ये, फेयर वैल्यू पचास, कैरिंग वैल्यू पचपन, आरसीवी वैल्यू, ठीक है, हाँ आरसीवी वैल्यू क्या लेंगे हम सर, पचास ही लेंगे, यानी फेयर वैल्यू से ऊपर तो जाएंगे नहीं, हमने रिकॉर्ड तो पचास ही कर रखा है। तो यहाँ पे लॉस हो गया कितने का, पाँच का। अब कंपेयर करेंगे आरसीवी जो कि कितना आ गया पचास, और फिर कंपेयर करेंगे एसपी जो कि कितना है पचपन, बेचा तो है नहीं, तो इसमें जो पांच रुपए होगा एसपी, अच्छा एसपी फोर्टी फाइव, अब कितने का लॉस हो गया, लॉस पांच का हो गया, ये आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। अब एक बार ये वाला केस देखो, यहां पे जो आरसीवी आया है ना वो इसमें से कुछ भी नहीं था। यहां पे आरसीवी जो देख रहे हो पांच रुपए का क्या है हमारा लॉस है, और यहां पे हमारा पांच रुपए का यहां भी क्या था, ऊपर भी लॉस था, उसकी वजह से हुआ हमारा ये। इसके ऊपर दो है, या तो प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाओ या प्रॉफिट एंड लॉस लिख दो। अब सामने है आपके, आपके बुक में देखिए क्वेश्चन नंबर जो केस स्टडी दे रखा है, उस केस स्टडी बेस वाले क्वेश्चन में जाइए, वहां पे ऐसे ही आपको तीन चार प्राइस मिलेंगे और डिफरेंट डिफरेंट केस दे रखा होगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर देना है, ठीक है। मैं आपको ये लेके चलता हूं, ये रहा, अनसॉल्व भी मान लेते हैं वन। आपको तीन चीजें मिलनी चाहिए, तीन चीजें देंगे ये। अब जैसे A B C D F दे दिया, दो दो नंबर के क्वेश्चन दे दिया, दस नंबर का आ जाएगा अगर सारा केस याद होगा तो। डब्ल्यू डी बी मतलब जितने का रिकॉर्ड किया है, डब्ल्यू डी बी का मतलब जितने का रिकॉर्ड किया है, यानी आपका कैरिंग वैल्यू है। और <clears throat> एक तो है हमारा ए लिमिटेड की बात कर रहा है और एक बोल रहा है कि ask to B limited forty five the same plant. कहता है ए ने सोल्ड किया plant तीस lakh book value to B, ठीक है, to B, to B limited for पैंतालीस लाख, और इसको कितने का बेच दिया इसने, पैंतालीस। अब देखो यहाँ क्या देता है, अगर हमारा सेलिंग प्राइस पैंतालीस हो और इक्वल फेयर वैल्यू हो तो क्या होगा। जब मैं एक बार इलिस्ट्रेशन देख लेता हूँ, यहाँ लिखना थोड़ा सा मुश्किल होगा तो मैं इलिस्ट्रेशन ही देख लेता हूँ, रुको पीछे था ना इलिस्ट्रेशन है, ये रहा, इसके आंसर दे रखे हैं, दे रखे हैं, ठीक है, सेम ही क्वेश्चन है। <clears throat> देखो यहाँ पे सेलिंग प्राइस क्या है, आपने पीछे वाला इमेज लिया, मैं कंपेयर करा दूंगा। सेलिंग प्राइस क्या है पचास, फेयर वैल्यू भी क्या है पचास है, ठीक है। और यहाँ पे कैरिंग वैल्यू कितना है हमारा चालीस है, कैरिंग वैल्यू क्या है हमारा चालीस है। और पचास रुपए वही बोल रखा है कि हम उसे बेचेंगे सेम, जो कि सेलिंग प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस ही है, एसपी है, ठीक है। आंसर में क्या कहता है, when sales price पचास equal fair value A should be immediately recognise profit दस लाख रुपए, पचास माइनस दस इंटू बुक्स। अब इसका कौन सा केस बन रहा है वो देखना। फेयर वैल्यू पचास पचास और selling, sorry selling price fair value same है और कैरिंग वैल्यू कितना हो गया हमारा, कम हो गया चालीस। चलिए देखिए अब यहाँ मैं कंपेयर भी करा दूंगा, फेयर वैल्यू और वो दोनों क्या था, दोनों सेम सेम थे पचास पचास, तो देखते हैं कौन से वाला केस लग रहा है। सेलिंग प्राइस और fair value same, selling price fair value same, selling price और फेयर वैल्यू सेम, कहाँ लिखा था हमने, केस नंबर सिक्स, हाँ। और कैरिंग वैल्यू कितने हो गए, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में पांच का रिवाइज कैरिंग वैल्यू पैंतालीस आ गया था, इन दोनों के बीच का डिफरेंस और इन दोनों के बीच के डिफरेंस जो कि प्रॉफिट एंड लॉस, यहाँ पे क्या आ गया था हमारा पांच आएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉस और पांच वहां चला जाएगा। यहाँ पे देखते हैं fair value, it should be immediately recognise the profit ten lakh rupees, forty fifty minus में फोर्टी, फिफ्टी माइनस में फोर्टी, फेयर वैल्यू पचास, बस यही लिखना है, इसमें प्रॉफिट कितना जाएगा और वो कितना जाएगा। तो यहाँ पे जो था <clears throat> फर्क ये था कि मेरे वाले में पैंतालीस लिया हुआ था, यहाँ वाले में चालीस है, तो चालीस जब माइनस करोगे तो प्रॉफिट कितने का हो गया, तो दस लाख रुपए इसने दिखा दिया। समझ में आया? केस नंबर बी का आंसर, अब मैं इस आंसर को हटा देते हैं एक बार को। चलो डी नहीं दिख रहा आपको, एक बार आप डी का सोचो, डी आपके सामने आंसर मैं दिखाऊंगा पीछे, पहले यही कंपेयर कर लेते हैं, नहीं तो फेयर वैल्यू कितना है 40 और सेलिंग प्राइस कैरिंग वैल्यू 40। पहले इन दोनों में कंपैरिजन होगा, तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू 40, सेलिंग प्राइस 50, तो 50 बिकेगा तो, तो 5 रुपए फ्यूचर में मिलेगा ना, तो 5 रुपए क्या चला जाएगा हमारा, डेफर्ड हो जाएगा प्रॉफिट में, क्योंकि अभी बेच तो नहीं रहे तो डेफर्ड हो जाएगा। ये देखिए 5 रुपए डेफर्ड, डी का पार्ट, फेयर वैल्यू 40 50, डी कौन सा करा था हमने 40 50, 5 कैसे लिख लिया फिर हमने, अरे 10 है, हाँ डी बोला था मैंने, 45 ले लिया था ना वहां पे। तो ये कह रहा है कि 10 लाख रुपए डेफर्ड एमोर्टाइज लीज पीरियड, ठीक है। चलो ई, मैंने 45 जो पीछे एग्जांपल लिया ना वही दिमाग में चल रहा है। ई पार्ट करें, ई पार्ट में क्या है, फेयर वैल्यू 46, सेल प्राइस 50 और कैरिंग वैल्यू 40, ठीक है। सबसे पहले इन दोनों के बीच में कंपैरिजन होगा, ठीक है। तो कैरिंग वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा, क्योंकि कम ही लेते हैं हम, 40, यहां पे लॉस हो गया, हाँ आरसीवी कितना आ गया हमारा 40, यहां पे लॉस हो जाएगा कितने का, 6 रुपए का, ठीक है। अब आगे चलते हैं सर, आरसीवी कितने हो गए 40 और सेलिंग प्राइस 50, तो अब कितने का फायदा हुआ 10, 10 में लेकिन 6 तो वो वाला है, ठीक है, कौन सा था हमारा, तो 46 8 50 40 46, तो कह रहा है ये 46 टू बी बैलेंस प्रॉफिट 4 लाख जो बच गया इज टू बी डेफर्ड हो जाए, ठीक है। तो ये आप एक दो बार पढ़ लोगे ना, और मान के चलो ये वाले आपके 9 के 9 केसेस जैसे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, तो मान के चलो 12-15 नंबर का क्वेश्चन आ गया तो बहुत इजीली कर सकते हो आप, ठीक है। अगला देखते हैं कौन सा, एफ देखो, चलो एफ, एफ में क्या कह रहा है, फेयर वैल्यू 35, अब कैरिंग वैल्यू इसी के साथ लिख लेते हैं, कैरिंग वैल्यू क्या है 40 है, और सेलिंग प्राइस क्या दे रखा है 39, ठीक है। इन दोनों में कंपैरिजन करेंगे, कितना आएगा, आरसीवी 35 आ गया, ठीक है, क्योंकि हमें फेयर वैल्यू पे लेके चलना चाहिए, कम वैल्यू है ये। अब इसको कंपैरिजन जब हम करेंगे तो हमारा क्या हो गया यहाँ पे, लॉस 5 रुपए का, अब आरसीवी 35 और सेलिंग प्राइस 39, यानी 4 रुपए का प्रॉफिट होगा, लेकिन एक्चुअल देखा जाए तो चार रुपए का प्रॉफिट अगर बुक वैल्यू से चेक करें तो नहीं हो रहा हमें। तो जो ये चार रुपए का हमें यहाँ प्रॉफिट दिख रहा है उसे प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट, प्रॉफिट है ना ये वाला, ये डेफर्ड नहीं करना आपको। डेफर्ड तब होता जब पीछे से आ जाता। तो आप चेक करिए कौन सा था करा था हमने, एफ करा था, ये करा था F. When the fair value this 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 this, और आपका पांच लाख रुपए लॉस हो जाएगा और चार लाख रुपए book as a profit should be amortise deferred. ये भी एमोटाइज कर रहा है। In the books of profit four lakh rupees thirty five nine should be amortize deferred lease period. पहले तो हमने पांच लाख रुपए लॉस बुक कर लिया, fair value the price this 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 this, ठीक है। रिवाइज वैल्यू क्या आया था हमारा, चलो कोई नहीं, एक बार पी टू, क्योंकि इसके लिए ना सारे केस आपके सामने होने जरूरी है, तभी कर पाओगे आप। इसका प्रैक्टिकल प्रॉब्लम वन है, ठीक है। इसमें आंसर दे रखा है, कुछ तो नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया। हाँ तो अनसॉल्व में आंसर वो हिंट तो देते हैं ना। ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में कुछ इस टाइप का है नहीं है। चलो फिर ये वाला ये भी कर लेना आप, फिर ये पूरा खत्म हो जाता है, ठीक है। लीज वाला नौ के नौ केसेस।